चलिए, so good morning, good afternoon, good evening to all of you. I hope सभी आप अच्छे होंगे। एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। तो एक लंबी सांस लो और पूरे सेंसेस के साथ पूरे शिद्दत से कहो इस बार 80 पार। टैक्सेशन में उसके नीचे तो हम बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। डन। चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा रिवीजन। आज के रिवीजन में हम कंपोजिशन स्कीम लेंगे और कोई स्टूडेंट को अगर यहाँ पे आज ये सेशन पहली बार कर, कर रहा है तो मैं आपको बता दूं कि ये सेशन जो है इस इसके पहले यहाँ पे टोटल फोर सेशन हो गया है, लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो से लेके लेक्चर ज़ीरो थ्री तक। ओके, तो इसके पहले टोटल फोर सेशंस हो गए हैं और आपको अगर यहाँ आगे के सेशन कंटिन्यू कर रहे करने हैं तो आपको we smart academy dot com पे लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन कैसे करना है इसका एक वीडियो मैंने वी स्मार्ट एकेडमी के चैनल पे डाला हुआ है जिसका नाम है अ बिग गिव अवे, जिसमें मैंने पूरा कंप्लीट आपको लॉगिन प्रोसीजर एक्सप्लेन किया हुआ है। साथ साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। उस तरह से आप सारे सब्जेक्ट के जो रैपिड रिवीजन बैच है वो यहाँ पे वी स्मार्ट एकेडमी के लॉगिन के थ्रू आगे देख पाओगे। दूसरी बात यहाँ पे मैं आपको ये कह दूँ कि आ, अगर आपको यहाँ पे चार्ट बुक की पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आपको आपके लॉगिन में दी जाएगी और लॉगिन में मटेरियल कंटेंट में आपको दिया जाएगा। साथ साथ में हमारी Telegram ग्रुप की लिंक भी लॉगिन में दी गई है तो आप उससे भी कनेक्ट हो सकते हो। और मैं आपको ये कह दूं कि क्वेश्चनर की पीडीएफ कॉपी नहीं है, बार बार क्वेश्चन आप पूछ कर स्पैम मत करो। क्वेश्चनर की डिजिटल कॉपी है। अगर आपको क्वेश्चनर या PDF of chart book buy करनी है, जो फिजिकल कॉपी बाय करनी है, तो आपको अभी बहुत कम प्राइस में हमने वी स्मार्ट एकेडमी के वेबसाइट के लॉगिन पे आपका अवेलेबल करवा के दिया है, तो आप जीएसटी का क्वेश्चनर वहां से बाय कर सकते हो। I hope आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। आ, और जो भी स्टूडेंट को कोई इशू होगा, जो मैंने कुछ क्वेश्चंस देख रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट को टेक्निकल इशू है, तो अपने ऑर्डर आईडी और आपको कल कब कॉल बैक करना है उसका टाइमिंग डाल दीजिए, मेरी टीम ट्रैक कर लेगी और आपको आज कॉल बैक कर देगी। ठीक है, तो जिसको भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे, और एक बात ये कह दूं कि ये रिवीजन बैच की कोई सीरियल की वगैरह नहीं है, आपको सारा लेक्चर्स जो है लाइव सेशन में और वही आपको प्लेलिस्ट में रिकॉर्डेड सेशन में आपके लॉगिन में आपको मिल जाएगा। चलिए, अब इससे ज़्यादा मैं आपके डाउट्स एंटरटेन नहीं करूँगा, बिना टाइम आगे लगाए हम स्टार्ट करते हैं आज का रिवीजन। नहीं, आज फेस टू फेस नहीं है।
चलिए, so good morning to all of you. आज के REVISION में हम देखेंगे कंपोजिशन स्कीम और कुछ क्वेश्चंस आरसीएम और कंपोजिशन स्कीम के। चलो आ जाओ, यहाँ पे पूरी कंपोजिशन स्कीम मैंने एक पेज में कंप्लीट कर दी है। तो ये कंपोजिशन स्कीम जो है यहाँ पे डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। आ जाइए, तो रेडी हो जाओ। कंपोजिशन स्कीम पढ़ने के पहले कुछ डेफिनेशन पढ़ना जरूरी है, वो है एग्रीगेट टर्नओवर और टर्नओवर इन स्टेट। जीएसटी में ये दो वर्ड्स का बहुत इंपॉर्टेंस है। यहाँ पे एग्रीगेट टर्नओवर जो है कंपोजिशन स्कीम में यूज किया जाता है, ऑडिट के लिए यूज किया जाता है, as well as aggregate turnover जो है यहाँ थ्रेशोल्ड जो फॉर रजिस्ट्रेशन है, थ्रेशोल्ड फॉर रजिस्ट्रेशन है, उसके लिए भी यूज किया जाता है। ओके, एग्रीगेट टर्नओवर में क्या लेना है आपको? एग्रीगेट टर्नओवर में आपको ऑल टैक्सेबल सप्लाई लेना है। ख्याल ख्याल से सुनिएगा, जो भी आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो, गुड्स का, सर्विस का, बोथ का, ऑल टैक्सेबल सप्लाई लेना है जिसके ऊपर लेवी है। तो aggregate value of all taxable supply. लेकिन इसमें एक पॉइंट जो है आपको बहुत याद रखना है, और वो कौन सा, आपको ये इस बात का पूरा ख्याल रखना है कि अगर कोई आपने इनवर्ट सप्लाई किया होगा अंडर आरसीएम होगा तो वो आपका टर्नओवर नहीं है। इवन दो रिवर्स चार्ज में आप जो है टैक्स दे रहे होगे, लेकिन वो आपके सप्लायर का टर्नओवर है, आपका टर्नओवर नहीं है। इसलिए रिवर्स चार्ज वाला बहुत सी बार एग्रीगेट टर्नओवर के कैलकुलेशंस के प्रॉब्लम्स आते हैं। क्वेश्चन ऐसे मैंने लिए हैं और कि दो बार एग्जाम में पूछे हैं। <coughs> ओके, दो बार उन्होंने एग्जाम में पूछे हैं, तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि अगर कोई रिवर्स चार्ज वाली वैल्यू दी होगी तो आपको वो आपके एग्रीगेट टर्नओवर में नहीं लेना है। उसके बाद में उसके बाद में वो कहते हैं एग्रीगेट टर्नओवर में एग्जाम सप्लाई भी इंक्लूड होगा। एग्जाम सप्लाई की डेफिनेशन ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ाई। एग्जाम सप्लाई में तीन सप्लाई आते हैं भाई, कौन से तीन सप्लाई आते हैं? नील रेट सप्लाई, होली एग्जाम्प्ट और non taxable supply. Yes, exempt supply में ये तीन सप्लाई आते हैं। मतलब हम कंक्लूड क्या कर सकते हैं कि एग्जाम सप्लाई में आपको लिखना है तो लिख सकते हो कि ओनली एग्जाम, ओनली एग्जाम या फिर नील रेट, या फिर नील रेट या and non taxable, non taxable supply, non taxable supply वो भी टर्नओवर में लिए जाएंगे। अब हमने डिस्कस क्या किया था, आपको याद होगा तो हमने जीएसटी में डिस्कस ये किया था कि ओनली एग्जाम टैक्सेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं, नील रेट भी टैक्सेबल है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ओके, जब आप अपना एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे तो कुछ सप्लाई ऐसे होते हैं जिसके ऊपर जीएसटी बिल्कुल भी नहीं आता है, लेकिन आपके एग्रीगेट टर्नओवर के कैलकुलेशन में वो लिया जाता है। जैसे नॉन टैक्सेबल सप्लाई में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और alcoholic liquor for human consumption. अब जीएसटी नहीं भी आता होगा लेकिन आपके एग्रीगेट टर्नओवर में कैलकुलेट किया जाएगा।
इससे क्या हो जाता है, इससे यहाँ पे जो भी कोई लिमिट एग्रीगेट टर्नओवर पे रखी गई है, जैसे कंपोजिशन स्कीम की लिमिट जो है 1.5 सीआर 75 लाख, जब लिमिट कैलकुलेट होती है तो उसमें नॉन टैक्सेबल सप्लाई भी गवर्नमेंट इंक्लूड कर रही है, मतलब वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई की वजह से हमारी लिमिट जो है वो एग्जॉस्ट होती जाएगी। या 20 लाख का आपका रजिस्ट्रेशन का थ्रेशोल्ड रखा है, उसमें आपको नॉन टैक्सेबल सप्लाई भी कंसिडर करना है, तो उसमें क्या गड़बड़ हो जाता है, उसमें ये गड़बड़ हो जाता है कि नॉन टैक्सेबल सप्लाई होने की वजह से हम रजिस्ट्रेशन के स्कोप में आ जाते हैं। एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेना चाहूँगा कि आपका टैक्सेबल सप्लाई का टर्नओवर 15 लाख है और आपका पेट्रोल पंप भी है। अब पेट्रोल पंप है जहां पेट्रोल सप्लाई करते हो उसका टर्नओवर 7 लाख है, जबकि वो 7 लाख पे जीएसटी आता नहीं है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जीएसटी के बाहर है, अल्कोहलिक लिकर जीएसटी के बाहर है। लेकिन गवर्नमेंट क्या कहती है, जब भी एक सवाल उठेगा कि आपने रजिस्ट्रेशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो आपका 15 लाख का टैक्सेबल सप्लाई तो इंक्लूड होगा ही, प्लस 7 लाख का petroleum product non taxable supply भी इंक्लूड किया जाएगा, और वो इंक्लूड करके डिसाइड किया जाएगा कि आप जो है रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे आ, मतलब लायबल हो या ना हो। तो ऐसे सिचुएशन में इस बात का ख्याल रखना कि जब भी आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे तो उसमें नॉन टैक्सेबल सप्लाई भी इंक्लूड करोगे, फिर वो एग्रीगेट टर्नओवर आप कंपोजिशन स्कीम के लिए निकालो या फिर रजिस्ट्रेशन फॉर थ्रेशोल्ड के लिए निकालो। चलिए, उसके बाद में आपका कोई एक्सपोर्ट टर्नओवर होगा तो वो एक्सपोर्ट टर्नओवर ऑफ गुड्स और सर्विसेज भी ऐड करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्रीगेट टर्नओवर का वो लास्ट है ये इंटरस्टेट सप्लाई अंडर डीडीपी, मतलब interstate supply between person having same PAN. Same PAN मतलब क्या, हमारा डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। ये ये बड़ा कि यहाँ पे आ, जो प्रोविजन है कि वो बिल्कुल याद रखने लायक है। मतलब क्या, मतलब यहाँ पे ये है कि, कि अगर आप स्टॉक ट्रांसफर करते हो तो जीएसटी तो आता है, अगर आपने डीडीपी को स्टॉक ट्रांसफर किया या सर्विसेज दी डीडीपी को, तो जो आपने स्टॉक ट्रांसफर किया डीडीपी को या सर्विस दी, उसकी भी वैल्यू आपके टर्नओवर में ली जाएगी। इसका इंपैक्ट क्या होता है, अगर आप एक लाइन में समझ सकते हो तो समझ लो मेरी एक ब्रांच नागपुर में और मैं पुणे में हूं, पुणे से मैं नागपुर में स्टॉक ट्रांसफर कर रहा हूं तो उसकी वैल्यू मेरे टर्नओवर में आ गई, प्लस ओके प्लस मैं पुणे नागपुर से जब सप्लाई कर रहा हूँ तो वो भी मेरा टर्नओवर है, यानी दो बार टर्नओवर ऐड हो जाते हैं, स्टॉक ट्रांसफर का भी वैल्यू ऐड हो जाता है और जब मैं नागपुर से सेल करूंगा उसकी भी वैल्यू ऐड हो जाती है। सो दोस्तों एग्रीगेट टर्नओवर में ये बड़ा प्रॉब्लम है, पर आपको ये पॉइंट स्पेशली याद रखना है। दूसरा, आपको जो ये टर्नओवर लेना है, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, और computed all India basis. All India basis का मतलब क्या है? ऑल इंडिया बेसिस का मतलब ये है कि जब भी आप एग्रीगेट की बात करो तो एग्रीगेट कोई इंडिविजुअल ब्रांच का नहीं होगा, पूरे इंडिया में जितने भी ब्रांचेस होगी under same PAN, come on, जितनी भी ब्रांचेस होगी अंडर सेम पैन, सबका जो है टर्नओवर यहाँ पे लेगा, सबका टर्नओवर यहाँ पे लिया जाएगा। ओके, पर जब आप टर्नओवर निकालोगे तो आप सिर्फ जीएसटी छोड़ दोगे, बाकी सारे टैक्सेस ऐड करोगे, लेकिन जीएसटी उसमें कंसीडर नहीं करोगे। ये जो थी डेफिनेशन ऑफ एग्रीगेट टर्नओवर।
ओके, तो ये डेफिनेशन अच्छे से पढ़ के जाना। इसके ऊपर दो बार क्वेश्चंस जो है ओके यहाँ पे पूछे गए हैं और यहाँ how to calculate aggregate turnover, उसके मार्क्स आप बिल्कुल ओके मत छोड़ना। उसके बाद में टर्नओवर इन स्टेट, बेटा टर्नओवर इन स्टेट और एग्रीगेट टर्नओवर डेफिनेशन लगभग सेम है। जैसे मैं पहले पढ़ लेता हूँ और इस दोनों का एक थिन लाइन डिफरेंस आपको बताने की कोशिश करता हूँ। Turn okay turnover in state में अगर आप देखोगे तो ऑल टैक्सेबल सप्लाई आएगा एक्सक्लूडिंग रिवर्स चार्ज, यानी सारे टैक्सेबल सप्लाई आएंगे रिवर्स चार्ज को छोड़ के, एग्जाम सप्लाई आएगा, एक्सपोर्ट सप्लाई आएगा और इंटरस्टेट सप्लाई भी आएगा। ओके, लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है? जब आप एग्रीगेट टर्नओवर ले रहे हो तो पूरे इंडिया का आप टर्नओवर लोगे, वहां एक लाइन आपकी आनी चाहिए, to be computed on all India basis. Student से होने वाली मिस्टेक, जब यहाँ पे टेस्ट सीरीज जो ली जाती है तो टेस्ट सीरीज में कभी मैंने एग्रीगेट टर्नओवर पे कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ लिया या फिर मैंने यहाँ डेफिनेशन पूछ ली, तो स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट यहाँ पे क्या है कि ये पांच पॉइंट लिख लेते हैं, ये पॉइंट लिखना भूल जाते हैं, कौन सा, to be computed on all India basis. अरे भाई वही तो जान है एग्रीगेट टर्नओवर की। ओके, वो लाइन अगर भूल गए तो फिर क्या क्या, और स्टूडेंट क्या भूल जाते हैं, बट एक्सक्लूड, ब्लड ये लिखो कि उसमें जीएसटी इंक्लूड नहीं किया जाएगा, जीएसटी छोड़ के आपकी वैल्यू ली जाएगी। नाउ और टर्नओवर इन स्टेट में क्या है, टर्नओवर इन स्टेट में ओके यहाँ पे ऑल इंडिया नहीं, ओके यहाँ पे उस स्टेट से, ओके उस स्टेट से ऑल जो, जैसे लेट्स एक एग्जांपल महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से क्या टैक्सेबल सप्लाई किया प्लस क्या एग्जाम सप्लाई किया, क्या एक्सपोर्ट सप्लाई किया, महाराष्ट्र से जितना एक्सपोर्ट होगा या महाराष्ट्र से जितना इंटरस्टेट होगा वो उसके एग्रीगेट टर्नओवर में लिया जाएगा। डेफिनेशन लगभग सेम है, सिर्फ यहाँ पे ऑल इंडिया पैन बेसिस पे तो यहाँ पे वो पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट मैं आपको ये बता दूं, एक्सक्लूड इसमें भी जीएसटी से एक्सक्लूड होगा। तीसरा एग्जाम सप्लाई, एग्जाम सप्लाई मैंने कहा नील रेट, ओनली एग्जाम्प्ट और नॉन टैक्सेबल सप्लाई ये एग्जाम सप्लाई के डेफिनेशन में आते हैं। ये तो जो डेफिनेशन है सेक्शन टू की डेफिनेशन है, सेक्शन टू सिक्स और सेक्शन टू ओके वन वन टू, ये डेफिनेशन जो है पूरे एक्ट को लागू है। लेकिन हम जब जीएसटी लॉ पढ़ेंगे, ध्यान से सुनना, हम जब जीएसटी लॉ में कंपोजिशन स्कीम पढ़ेंगे तो कंपोजिशन स्कीम में आगे एक सेक्शन टेन टेन के दो एक्सप्लेनेशन आते हैं। अगर आपके पास रेगुलर बुक होगी तो रेगुलर बुक में एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन टेन आखिरी आखिरी में लिया है मैंने, और दो एक्सप्लेनेशन आते हैं। वो ये कहते हैं, वो क्या कहते हैं, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या कहते हैं कि जब भी आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे, जब भी आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे या टर्नओवर इन स्टेट निकालोगे for composition levy specially, for composition levy specially, तो कुछ बातें आपको इंक्लूड करनी पड़ेगी और कुछ बातें आपको एक्सक्लूड करनी पड़ेगी। मतलब क्या? मतलब ये जो एग्रीगेट टर्नओवर है ये तो आएगा ही, ये तो आएगा, plus specially for composition levy के लिए आपको कुछ इंक्लूड करना पड़ेगा और कुछ एक्सक्लूड करना पड़ेगा। तो भाई ओके, ये जो नीचे वाला पॉइंट है आपने जरूर ध्यान देना, स्पेशली फॉर कंपोजिशन के लिए। सर आप ये तीन तीन बार क्यों कर रहे हो स्पेशली फॉर कंपोजिशन लेवी? मतलब क्या, जब आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे थ्रेशोल्ड फॉर रजिस्ट्रेशन यानी 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख, ओके, उसके लिए ये पॉइंट नहीं कंसीडर करना है, उसके लिए इतनी ही डेफिनेशन कंसीडर करनी है। लेकिन कंपोजिशन लेवी के लिए ये डेफिनेशन के साथ ओके ये भी कंसीडर करना है कि क्या इंक्लूड करना है और क्या एक्सक्लूड करना है। भाई वो क्या इंक्लूड करना है क्या एक्सक्लूड करना है देख लेते। अब वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि जब एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे तो shall includes value of supplies made by such person from first day of April of financial year up to the date when it become liable for registration under this act. Okay, liable for registration under this act. चलिए ओके, मेरे साथ ये एग्जांपल इमेजिन कीजिए, और अगर आपको इमेजिन होता है तो बिल्कुल बेटा यहाँ पे ओके मुझे मेरा एग्जांपल होने के बाद मुझे इमेजिनेशन पावर आपकी बहुत स्ट्रांग चाहिए। जितना ज़्यादा आप इमेजिन करोगे और जितनी ज़्यादा आपकी इमेजिनेशन पावर होगी उतना लाइफ में आपको सक्सेस मिलेगी। ओके, सक्सेस आपको बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे। तो नाउ यहाँ पे जैसे जैसे कंपोजिशन लेवी कहती है कि अगर आपका aggregate turnover in preceding financial year 1.5 करोड़ होगा या 75 लैक्स होगा in special category of state, और, अ, सर्विस होगा तो 50 लाख, दो स्कीम है। ओके, 1.5 करोड़ 75 लाख ये मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और रेस्टोरेंट कैटरिंग के लिए है, और 50 लाख जो है वो प्रीडोमिनेंटली सर्विस प्रोवाइडर के लिए है। ओके, क्लियर, यस और नो? चलो अब दोस्तों देखो, यहाँ पे पिछले साल मेरा पहला साल था। ओके, इमेजिन करना, पिछला साल मेरा last year preceding financial year was my first financial year. उसमें क्या था, मैंने पहले 20 लाख पे थ्रेशोल्ड लिया था क्योंकि मुझे थ्रेशोल्ड अवेलेबल था, मैंने पहले 20 लाख पे थ्रेशोल्ड लिया था। अब मैंने थ्रेशोल्ड लेने के बाद, थ्रेशोल्ड लेने के बाद मेरा टर्नओवर हुआ, थ्रेशोल्ड लेने के बाद मेरा टर्नओवर हुआ और वो हुआ 140 लैक्स, मतलब 1.4 सीआर। तो 20 लाख थ्रेशोल्ड था प्लस 1.4 मेरा ओके यहाँ पे, अ, एक्स्ट्रा टर्नओवर हुआ पिछले साल। तो मुझे ये बताओ कि जब मैं प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर निकालूंगा तो मेरा एग्रीगेट टर्नओवर क्या होगा, थ्रेशोल्ड को छोड़ के, यानी जब मैं लायबल हुआ वहां से okay from the first day April till I am liable for registration, यानी जब मैं थ्रेशोल्ड में था वो छोड़ के जो एक्स्ट्रा हुआ 1.4 वही लूंगा, या फिर फर्स्ट अप्रैल से लेके till I liable for registration यानी थ्रेशोल्ड वाला भी मैं कंसीडर करूंगा, यानी मेरा 1.4 होगा या 1.6 होगा एग्रीगेट टर्नओवर। बताओ प्लीज, बताओ बेटा।
ओके, मतलब ये कि थ्रेशोल्ड में 20 गया और एक्स्ट्रा 1.4 हुआ तो क्या होगा? तो 1.6 होगा बेटा, 1.4 नहीं 1.6 होगा। वो ये कह रहे हैं कि जब भी आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे करंट ईयर का या प्रीवियस ईयर का, तो जो ड्यूरिंग थ्रेशोल्ड हुआ, यानी फर्स्ट अप्रैल से लेके till you become liable for registration, यानी ड्यूरिंग जो थ्रेशोल्ड हुआ जब तक आपका रजिस्ट्रेशन नहीं आता है, वो भी टर्नओवर आपके एग्रीगेट टर्नओवर में लिया जाएगा। फिर वो प्रीसीडिंग ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर निकाल रहे हो या करंट ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर निकाल रहे हो क्या। लेकिन जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है वो आपको कौन सा रखना है, but shall not includes value of exempt supply of service provided by way of extending deposit loan advances insofar as consideration is charged by interest or discount. अब देखो आपको याद होगा तो मैंने इंटरेस्ट का एक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया था और मैं पहले से पढ़ा देता हूं। देखिए पूरे जीएसटी में दो टाइप के इंटरेस्ट आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। पहला इंटरेस्ट ध्यान सुनिएगा, आपका पहला इंटरेस्ट है लोन एडवांसेस और deposit for use of money. आपने जो इंटरेस्ट लगाया वो इंटरेस्ट ओके सर्विस कही जाती है, पर वो सर्विस एग्जम्प्ट है, यानी लोन एडवांसेस और डिपॉजिट का जो इंटरेस्ट है वो एग्जम्प्ट सप्लाई है, वो एग्जम्प्ट है। फिलहाल गवर्नमेंट उसके ऊपर जीएसटी नहीं लगा रही है। हाँ, एक दूसरा इंटरेस्ट जो है वो interest on delay payment of tax, यानी आपके कस्टमर, आपने कस्टमर को गुड्स बेचा, आपने कस्टमर को सर्विस बेची, और वो जो गुड्स और सर्विस आपने कस्टमर को बेची वो कस्टमर जो है यहाँ पे लेट पे कर रहा है तो उसका भी एक इंटरेस्ट लगता है और वो इंटरेस्ट पे जीएसटी आता है। उसका टाइम ऑफ सप्लाई जो मंथ में इंटरेस्ट मिलेगा वो आता है। अगर आपको ओके यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। और एक बात का ध्यान रखना, फिर से मैं ये कहना चाहूंगा यहाँ पे <clears throat> ओके, फिर से मैं ये कहना चाहूंगा कि आपको सब याद है, माइंड में पहले फिक्स कर दो, माइंड में पहले फिक्स कर दो कि आपको सब याद है, आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, सिर्फ आपको कनेक्शन लगाने हैं, सिर्फ आपको कनेक्शन लगाने हैं मेरे साथ। क्लियर? ओके, जो भी आपने पढ़ा हुआ है फिर से आपके मेमोरी के न्यूरोज जो है ओके यहाँ पे कनेक्ट करने हैं। तो यहाँ मैं बस इतना ही कह, कहना चाहूंगा कि वो क्या कह रहे हैं, वो वाला इंटरेस्ट जो लोन एडवांसेस और डिपॉजिट का है वो आपके एग्रीगेट टर्नओवर में स्पेशली फॉर कंपोजिशन लेवी मत लेना, <coughs> सॉरी, स्पेशली फॉर कंपोजिशन लेवी मत लेना। मतलब क्या? मतलब ये है कि जब भी आप एग्रीगेट टर्नओवर निकाल रहे हो, अब एग्रीगेट टर्नओवर कंपोजिशन लेवी में आपको प्रीसीडिंग ईयर में भी निकालना पड़ता है, करंट ईयर में भी निकालना पड़ता है। हम कंपोजिशन लेवी में आगे देखेंगे तो प्रीसीडिंग ईयर और करंट ईयर में निकालना पड़ता है, फिर वो ओके डेढ़ करोड़ हो, पचहत्तर लाख हो या पचास लाख हो। तो अब क्या हुआ कि पिछले साल मेरा टोटल टर्नओवर था, एग्जाम्पल देखो, पिछले साल मेरा टोटल टर्नओवर था 152 लैक्स, आई रिपीट 152 लैक्स। उसमें से मेरा इंटरेस्ट जो था, मुझे इंटरेस्ट मिला लोन पे, मैंने किसी को लोन दिया, डिपॉजिट्स रखे, एफडी रखी, उसका इंटरेस्ट मिला। वो इंटरेस्ट 152 में से 5 लाख का इंटरेस्ट था।
152 में से 5 लैक्स का इंटरेस्ट था, तो बोलिए दोस्तों ओके 152 माइनस 5 लैक्स होगा या ओनली 152? क्योंकि अगर मैं 152 ले लूं तो मुझे कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। लेकिन शैल नॉट इंक्लूड्स, मेरे एग्रीगेट टर्नओवर में मैं इंटरेस्ट एलिमेंट एक्सक्लूड कर दूं तो मुझे कंपोजिशन लेवी मिल जाएगी। तो बोलो क्या होगा? ओके 152 लूंगा या 147 लूंगा? 152 लूंगा या 147 लूंगा? करेक्ट, वेरी गुड। ओके 147 लूंगा। तो वो इंटरेस्ट एलिमेंट जो है वो इंटरेस्ट एलिमेंट यहाँ पे आप कंसीडर नहीं करोगे for calculation of aggregate turnover. Very good. Okay तो मैं यहाँ 152 माइनस 5 लूंगा, ये हुई ना बात। ओके और देखो जो भी कनेक्टेड है उन्होंने अभी तक अटेंडेंस नहीं लगाया, गलत बात है। ओके लाइक करो, अपना अटेंडेंस लगाओ। ओके तो मजा आएगा, मुझे भी आपको बताने मजा आएगा। ओके आप अपनी फटाफट अटेंडेंस लगाओ, ऐसा मत करो। ओके मैं अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूँ, आप अपनी अटेंडेंस लगाओ। ओके तो चलिए, तो नेक्स्ट हम देखेंगे turnover in state, turnover in state और turnover in unitary union territory. तो अब देखो टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन, ये तो डेफिनेशन लेनी पड़ेगी, मतलब all taxable supply, exempt supply, export supply, interstate supply. Okay ये डेफिनेशन तो लेनी पड़ेगी जो वो स्टेट से टर्नओवर हुआ। ओके लेकिन आपको जो है यहाँ पे सुनो, स्पेशली कंपोजिशन लेवी के लिए कुछ आपको और इंक्लूड एक्सक्लूड करना पड़ेगा। तो वो क्या कह रहे हैं, जब आप कंपोजिशन लेवी के लिए टर्नओवर इन स्टेट निकालोगे तो टर्नओवर इन स्टेट जो है shall not includes, turnover in state shall not includes, ख्याल रखना। अब ये क्या कहते हैं, shall not include the following supply. पहला, okay, supplies from the first day of April of financial year up to the date when such person become liable for registration, और दूसरा इंटरेस्ट और डिस्काउंट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट। इस पॉइंट को याद रखो। <clears throat> इस ये पॉइंट क्या कहता है, ये पॉइंट यहाँ पे ये कहता है, आ, अब मैं आपको आगे तो रिवाइज करवा दूंगा, पर अभी थोड़ा समझ लो। जब आप कंपोजिशन स्कीम में होते हो तो कंपोजिशन स्कीम में ओके, जैसा मैं आपको यहाँ पे लिख के बताता हूँ, अगर आपका aggregate turnover preceding financial year का ओके एग्रीगेट टर्नओवर आपका okay does not exceeds does not exceeds does not exceeds, अगर टेन वन की कंपोजिशन होगी तो 150 लैक्स या या 1.5 सीआर, आप कोई एक आदत लगाना, आइदर सीआर या लैक्स, 1.5 सीआर या 75 लैक्स, और टेन टू ए की स्कीम होगी तो 50 लाख, जो प्रीडोमिनेटली सर्विस प्रोवाइडर पे है, ठीक है। तो अगर आप ये कंडीशन फुलफिल करते हो तो आपको कंपोजिशन लेवी मिल जाती है, मतलब आप जो है जीएसटी ओके वन परसेंट या फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट से करंट फाइनेंशियल ईयर में पे कर सकते हो। ओके यानी लो रेट का आपको बेनिफिट मिल जाता है। पर क्या पूरा फाइनेंशियल ईयर होगा? नहीं। ओके करंट ईयर में भी ये लिमिट जो है 1.5 सीआर या 75 लैक्स या 50 लैक्स, इतने अमाउंट तक ही आप 1%, 5% या 6% पे जीएसटी दे सकते हो। यानी आप current year aggregate turnover, aggregate turnover इतने पे आप इतना जीएसटी दे सकते हो। अगर इसके बाद भी आपका टर्नओवर होता है तो आपको नॉर्मल रेट से जीएसटी देना पड़ेगा। चलो ये बात हो गई। अब आप जब जीएसटी देते हो तो जीएसटी टर्नओवर इन स्टेट पे देते हो, टर्नओवर इन स्टेट पे देते हो, मतलब जैसा आपकी एक ब्रांच महाराष्ट्र में, एक ब्रांच राजस्थान में, एक ब्रांच यहाँ पे ओके एमपी में है, तो जो महाराष्ट्र से टर्नओवर हुआ उसका जीएसटी कंपोजिशन लेवी में महाराष्ट्र से दोगे, जो ज-, राजस्थान से हुआ वो राजस्थान में दोगे। यानी टैक्स पे करते वक्त, यानी जो आप 1% का टैक्स पे करोगे या 5% का टैक्स पे करोगे या 6% का टैक्स पे करोगे तो वो स्टेट वाइज पे करोगे, आप वो, वो टोटल पे नहीं दोगे। तो जो टर्नओवर इन स्टेट पर आप टैक्स देते हो, ये टर्नओवर इन स्टेट निकालते वक्त ओके आपको दो चीजें नहीं लेनी है। यानी ये जब 1% ऑफ टैक्स आप पे करते हो तो आपको दो चीजें नहीं लेनी है। ओके, कौन सी दो चीजें नहीं लेनी है? तो आपको पहला ओके वो कहते हैं कि जब आप टैक्स पे करने जाओगे तो जो थ्रेशोल्ड वाला, अ-, अगर आपने करंट ईयर में थ्रेशोल्ड लिया होगा, आपने करंट ईयर में 20 लाख का थ्रेशोल्ड लिया होगा या 10 लाख का थ्रेशोल्ड लिया होगा या 40 लाख का थ्रेशोल्ड लिया होगा, थ्रेशोल्ड की 3 लिमिट है। ओके, तो 40 लाख का थ्रेशोल्ड लिया होगा, हम रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ेंगे। तो अगर ये 3 थ्रेशोल्ड्स आपने लिए होंगे, 10, 20 और 40, तो ये जो है इस पे थ्रेशोल्ड मतलब क्या? थ्रेशोल्ड मतलब नो जीएसटी, आपने जीएसटी नहीं दिया। तो जब आप 1% पे करोगे तो ये जो लिमिट थी 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख, ये एक्सक्लूड करके जो आगे का होगा, जो आगे का होगा उस पे ही आपको 1% देना पड़ेगा। लेट्स से एग्जांपल, आपका थ्रेशोल्ड 10 लाख है, सॉरी आपका थ्रेशोल्ड 20 लाख है, तो आगे आपने कितना टर्नओवर किया, तो आपने आगे जो टर्नओवर किया है वो 1.3 सीआर है, तो आपको 1% 1.3 सीआर का देना पड़ेगा। आप स्पेशल कैटेगरी भी ऑफ स्टेट में है और आपने समझ लो थ्रेशोल्ड 20 लाख दिया, तो 55 लाख पे ही आपको जो है आगे जी 1% देना पड़ेगा। और अगर आप सर्विस में हो, यानी आप 6% की स्कीम ले रहे हो, तो उसमें आपने थ्रेशोल्ड 20 लाख लिया है, तो आपको बचे हुए 30 लाख पे ही 6% का टैक्स दे-, देना पड़ेगा। इन शॉर्ट ओके, वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि जब बात एग्रीगेट की होगी तो थ्रेशोल्ड वाला ऐड करो, क्योंकि वो भी आपका टर्नओवर है। पर जब आप टैक्स पे करने के लिए टर्नओवर इन स्टेट निकाल रहे हो, आई रिपीट, टैक्स पे करने के लिए टर्नओवर इन स्टेट निकाल रहे हो, तो फिर थ्रेशोल्ड पे टैक्स मत दो, वो तो आपका थ्रेशोल्ड था, ओके, थ्रेशोल्ड पे टैक्स मत दो, उसके आगे का जो लिमिट है उस पे टैक्स दो। बड़ा टेक्निकल डिस्कशन था, लेकिन समझ में आया क्या आपको, ये बताइए <clears throat> प्लीज बताइए, समझ में आया कि नहीं आया? आया होगा तो यस कीजिएगा। ओके, और अभी तक सबकी अटेंडेंस नहीं लगी है, क्यों नहीं लगी है सबकी अटेंडेंस? ओके, फटाफट अटेंडेंस मारो। सोए हो क्या सभी?
यस, ओके, तो एग्रीगेट टर्नओवर के लिए थ्रेशोल्ड वाला ऐड होगा, लेकिन टर्नओवर इन स्टेट निकालने के लिए वो ऐड नहीं होगा। ये हुई ना अच्छी बात। और दूसरा, दूसरा जब आप टर्नओवर इन स्टेट निकालोगे तो उसमें भी इंटरेस्ट डिस्काउंट वगैरह एक्सक्लूड करोगे। आई रिपीट, जब आप टर्नओवर इन स्टेट निकालोगे तो उसमें भी interest discount, okay, interest on loan या discounting, okay, cheque discounting, bill of exchange discounting, वो आप एक्सक्लूड करोगे। ये हुई ना बात। चलिए, तो यहाँ पे हमने ओके एग्रीगेट टर्नओवर और टर्नओवर इन स्टेट और एग्जाम सप्लाई और स्पेशली कंपोजिशन लेवी के लिए ये दो फैक्टर का आपको ध्यान रखना है। ओके, दो फैक्टर का ध्यान रखना है। चलिए अब मैं आता हूं कंपोजिशन स्कीम में। अभी तक तो हम डेफिनेशन देख रहे थे। ओके ठीक है, चलो आ, आपके कोई भी डाउट्स क्वेश्चन हो गए तो बाद में आखिरी में लूंगा। REVISION है भाई, और वो भी रैपिड REVISION है। ओके, मुझे कवर करना है क्वेश्चन के लिए, हम आखिरी में देखेंगे। चलो अब आ जाते हैं <clears throat> थ्रेशोल्ड कंपोजिशन और नॉर्मल स्कीम। देखो थ्रेशोल्ड क्या होता है? थ्रेशोल्ड फॉर रजिस्ट्रेशन मतलब आपको कुछ लिमिट तक जीएसटी देने की जरूरत नहीं है। फिर गवर्नमेंट ने आपको कंपोजिशन लेवी का भी ऑप्शन दिया है और फिर नॉर्मल स्कीम का ऑप्शन दिया है। इन तीनों स्कीम में डिफरेंस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लो। ओके, ये फ्लो जो है, ओके यहाँ पे अगर आप छोटे बिजनेसमैन हो, स्मॉल डीलर हो, फिर थोड़े बड़े हो गए, फिर थोड़े बड़े हो गए, तो अगर आपका टर्नओवर 10 लाख, ओके, चार स्टेट में, ओके, कौन सा 10 लाख थ्रेशोल्ड चार स्टेट में लगता है अगर आपको याद होगा तो त्रिमनी वाला नाग मुझे दिखा, चार स्टेट, त्रिमनी वाला नाग मुझे दिखा। त्रि मतलब त्रिपुरा, मनी मतलब मणिपुर, नाग मतलब नागपुर नहीं, ओके, नाग मतलब नागालैंड, ओके, और मुझे मतलब मिजोरम, ओके, तो त्रिमनी वाला नाग मुझे दिखा, ओके, तो यहाँ पे त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड एंड मिजोरम, ये जो चार स्टेट है, ये चार स्टेट में 10 लाख का लिमिट है। इसके अलावा नॉर्मल लिमिट 20 लाख का है। और अगर आप एक्सक्लूसिवली सप्लाई ऑफ गुड्स में हो, आई रिपीट, आप एक्सक्लूसिवली सप्लाई ऑफ गुड्स में हो तो कुछ स्टेट छोड़ के 40 लाख का लिमिट है, वो हम बाद में देखेंगे, वो हम बाद में देखेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड मैन्युफैक्चरर को भी मिलता है, आप ट्रेडर हो गए तो ट्रेडर को भी मिलता है और सर्विस प्रोवाइडर को भी मिलता है। अब बात आती है कंपोजिशन लेवी की। अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर, ओके, अगर टेन वन की कंपोजिशन स्कीम ले रही है तो मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और सर्विस प्रोवाइडर के लिए 1.5 सीआर है। Special category of state except Assam, Himachal Pradesh और जम्मू एंड कश्मीर, तीन स्टेट छोड़ के बाकी स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में होगा तो 75 लाख है।
और अगर आप टेन टू ए की स्कीम ले रहे हो तो 50 लाख है, जिसमें 6% का जीएसटी आता है, वो भी तीनों का अवेलेबल है। और नॉर्मल स्कीम, नॉर्मल स्कीम मतलब आप कंपोजिशन लेवी नहीं ले रहे हो, आप जो है जो टैक्स पे कर रहे हो यहाँ पे नॉर्मल रेट से दे रहे हो। अब आपका सवाल होगा कि सर ये जो कंपोजिशन लेवी लोग क्यों लेते हैं? ओके, इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कंपोजिशन लेवी का कि आपको रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करने पड़ते, क्वार्टरली स्टेटमेंट होता है, ईयरली रिटर्न होता है, कंप्लायंस कॉस्ट कम हो जाती है। और ये कंपोजिशन लेवी मोस्टली उन लोगों को ज्यादा बेनिफिशियल है जिनके ट्रांजैक्शन बी टू सी है और आगे टैक्स का बेनिफिट पास ऑन नहीं करना है in the form of ITC. हाँ, लेकिन अगर आपके ट्रांजैक्शन बी टू बी है तो ये कंपोजिशन लेवी कतई आपको बेनिफिशियल नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आपको टैक्स इनवॉइस देके सामने वाला जो है आपका वो क्रेडिट लेना चाहता है, सामने वाला क्रेडिट लेना चाहता है। तो ऐसे सिचुएशन में ओके, जो स्मॉल रिटेलर है बी टू सी ट्रांजैक्शन करते हैं उनको गवर्नमेंट ने कंप्लायंस कॉस्ट से बचाने के लिए, रिकॉर्ड कॉस्ट बचाने के लिए एक सिंपल स्मॉल परसेंटेज का टैक्स लगाया है। ओके, बाकी नॉर्मल स्कीम जिसमें आप आईटीसी लो और ओके सामने टैक्स इनवॉइस दो। कंपोजिशन स्कीम के नुकसान क्या है? ओके, नुकसान यह है कि आप जो है आईटीसी नहीं ले सकते। Okay, for payment of 1%, 5%, 6% आप ये बर्डन कस्टमर को पास ऑन भी नहीं कर सकते। ये केस में आप टैक्स इनवॉइस नहीं बना सकते, आपको बिल ऑफ सप्लाई बनाना पड़ता है, तो वो उसके नुकसान है। ओके, डिपेंड्स कि आपका नेचर ऑफ बिजनेस क्या कहता है। ओके, तो टैक्स बेनिफिट, ओके, थ्रेशोल्ड में टैक्स देना नहीं है। कंपोजिशन स्कीम में आपको कंपोजिट रेट से टैक्स देना है और नॉर्मल स्कीम में आपको जो भी 5%, 12%, 18% या 28% वही रेट से आपको टैक्स देना है। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे। ओके, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है तो आ, यस बेटा ध्यान से सुनो, जो रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन थ्रेशोल्ड में होगा तो नॉट रिक्वायर्ड, कंपोजिशन स्कीम में होगा तो रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। ध्यान सुनना, क्यों? क्योंकि कंपोजिशन स्कीम में आप टैक्स देते हो, टैक्स देते हो तो रजिस्ट्रेशन आपका होना जरूरी है, इसलिए आपको कंपोजिशन स्कीम लेना भी होगा तो भी आपको रजिस्ट्रेशन लेना है, नॉर्मल स्कीम में तो लेना ही पड़ेगा। GST invoice, GST invoice threshold में नहीं, नहीं देना पड़ता है। कंपोजिशन स्कीम में उसका नाम होता है बिल ऑफ सप्लाई। बोलो क्या नाम होता है? Bill of supply. और यहाँ पे क्या नाम होता है? Tax invoice. आई रिपीट, यहाँ पे क्या नाम होता है? Tax invoice. उसके बाद में रिकॉर्ड, यहाँ रिकॉर्ड मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, यहाँ to the some limited extent he record maintain करना पड़ेगा, तो as per prescribe record normal scheme में मेंटेन करना पड़ेगा। आईटीसी, आईटीसी थ्रेशोल्ड में मिलता ही नहीं है। कंपोजिशन लेवी में भी इवन दो आप रजिस्टर्ड हो पर आईटीसी नहीं मिलता है, लेकिन नॉर्मल स्कीम में होता है आईटीसी मिल जाता है। रिटर्न, रिटर्न थ्रेशोल्ड के केस में नहीं लगता है। नेक्स्ट यहाँ पे, यहाँ पे रिटर्न जो है ईयरली जाता है, जीएसटी एनुअली जाता है जीएसटीआर 4 में, और नाइन ए में भी आपको एक जो है पूरा एनुअल रिटर्न देना पड़ता है, और आपका नॉर्मल रिटर्न वो भी पूरे साल का जाता है, at the end of April आपको फाइल करना पड़ता है जीएसटीआर 4 में। क्वार्टरली स्टेटमेंट जाते हैं सीएमपी 08 में, और पेमेंट ऑफ टैक्स जो आपको स्मॉल परसेंटेज से करना है 1%।
ओके, वो भी आपको जो है क्वार्टरली पे करना पड़ेगा। और नॉर्मल स्कीम में G S T R one, two, G S T R three B, okay, ये मंथली क्वार्टरली बेसिस पे जाएंगे, मंथली और क्वार्टरली बेसिस पे जाएंगे। तो ये देखा हमने यहाँ पे कंपोजिशन स्कीम, उसके क्या बेनिफिट्स हैं एक्सेट्रा। चलिए अब हम देखते हैं कंपोजिशन स्कीम। देखो बेटा ये चार्ट मैं फिर से कहता हूँ, I have tried my best कि पूरा चैप्टर कंपोजिशन लेवी का एक चार्ट में खत्म कर दूं। हाँ, इसके रिलेटेड मैंने कोई डायग्राम्स लिए होंगे तो वो आप रेगुलर बुक से देख लेना, अगर आपने मेरा रेगुलर क्लास किया हो, और नहीं भी किया हो तो ये रिवीजन तो हो ही जाएगी, साथ साथ में क्वेश्चन देख लेना। ओके, तो चलिए टेन, अ, दो कंपोजिशन लेवी है पूरे इसमें, एक है टेन वन और एक है टेन टू ए, ठीक है। यहाँ पे टेन वन कर देना, एक है टेन वन और एक है टेन टू ए, दो कंपोजिशन लेवी दी है। टेन वन की कंपोजिशन लेवी ध्यान से सुनिएगा, टेन वन की कंपोजिशन लेवी किसके लिए है? तो टेन वन की कंपोजिशन लेवी यहाँ मैन्युफैक्चरर, कैटरिंग एंड रेस्टोरेंट और ट्रेडर, ओके, जो प्रीडोमिनेंटली सर्विस में नहीं है, ओके, उनके लिए है। तो यहाँ टेन वन की कंपोजिशन स्कीम लेवी देखो, अप्लीकेबल टू रजिस्टर्ड पर्सन, मतलब क्या कि अगर आप कंपोजिशन स्कीम लेवी लेना चाहते हो तो आप रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए, whose aggregate turnover in preceding financial year. हाँ, अगर आपको कंपोजिशन लेवी लेनी है तो आपको करंट ईयर नहीं देखना है, आपको प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर देखना है। Whose aggregate turnover in preceding financial year is not exceeding 75 lakhs. Okay, अगर आप स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में हो तो 75 lakhs, other than, other than ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हिमाचल प्रदेश, आसाम और जम्मू एंड कश्मीर। मतलब okay, special category of state में हो तो ये तीन स्टेट छोड़ के 75 लाख की ही लिमिट आपको मिलेगी। अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पिछले साल अगर 75 लाख या उससे कम होगा, ओके, 75 लाख या उससे कम होगा तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। आ, और सॉरी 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 75 लाख से उससे कम होगा तो आपको कंपोजिशन लेवी मिल जाएगी, बट डॉट 75 लाख होगा तो भी मिल जाएगी, 75 लाख से एक्सीड होता है तो नहीं मिलेगी। और बाकी अदर स्टेट हो गए इंक्लूडिंग हिमाचल प्रदेश, आसाम और जम्मू एंड कश्मीर, तो वो सिचुएशन में लिमिट अप्लीकेबल है 150 लाख, ठीक है। अब ये जो लिमिट मिलती है अप्लीकेबिलिटी में आप थोड़ा ये डाल दो, अप्लीकेबिलिटी में आप यहाँ लिख सकते हो, ये जो अप्लीकेबल है कंपोजिशन लेवी, लिखना है तो लिख देना। मैन्युफैक्चरर, यहाँ पे मैन्युफैक्चरर, रेस्टोरेंट एंड कैटरिंग और ट्रेडर जो गुड्स में डील करते हैं, ओके, और ये स्पेशली सप्लाई ऑफ गुड्स और एक सर्विस है और वो सर्विस है मैन्युफैक्चरर, ओके, वो सर्विस है मैन्युफैक्चरर, ठीक है।
हाँ, अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट मार्जिनल सर्विस वाला कंसेप्ट समझ लो। ये मार्जिनल सर्विस यानी क्या? अब देखो टेन वन की कंपोजिशन स्कीम ये सप्लाई ऑफ गुड्स जो होता है उनको ध्यान में रखते हुए बनाई गई है और वहां डेढ़ करोड़ का बेनिफिट दिया गया है। दूसरी बात यहां पे ध्यान से सुनना, यहां पे जो है ओके मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर को दिया और एक ही सर्विस है और वो सर्विस है restaurant catering. Okay, restaurant catering के अलावा बाकी दूसरे सर्विस को यहाँ पे अगर आप प्योरली सर्विस प्रोवाइडर हो तो यहाँ पे कंपोजिशन लेवी नहीं मिलती है। नाउ अगर रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो आपको डेढ़ करोड़ तक का कंपोजिशन लेवी मिल जाता है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे, लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे टेन टू में एक रिस्ट्रिक्शन डाला है, conditions for eligibility of composition levy. अगर टेन टू की एक रिस्ट्रिक्शन देखते हैं तो वो क्या कहता है कि वो कैनॉट सप्लाई एनी सर्विस, यानी जो टेन वन का कंपोजिशन लेवी ले रहा है मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और रेस्टोरेंट कैटरिंग। अब एग्जाम्पल लेते हैं manufacturer, manufacturer supply of goods कर रहा है तो सप्लाई ऑफ गुड्स के साथ साथ कोई भी सर्विस नहीं दे सकता, कोई भी नहीं दे सकता, ना टैक्सेबल दे सकता ना एग्जाम दे सकता। ये टेन टू की कंडीशन है। आगे जाके तो कोई भी सर्विस नहीं दे सकता। ट्रेडर, ट्रेडर जब सप्लाई ऑफ गुड्स करेगा तो उसके साथ कोई भी सर्विस नहीं दे सकता। रेस्टोरेंट कैटरिंग, रेस्टोरेंट कैटरिंग खुद एक सर्विस है, अगर वो रेस्टोरेंट कैटरिंग के अलावा दूसरी कोई भी सर्विस वो प्रोवाइड नहीं कर सकता अंडर सेम पैन। ये रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है। अब ये रिस्ट्रिक्शन डालने की वजह से ओके गड़बड़ क्या हो जाएगी, क्योंकि रिस्ट्रिक्शन तो आगे, गड़बड़ क्या हो जाएगी, तो ये तो मैन्युफैक्चरर ट्रेडर के हाथ ही बन जाएंगे। भाई आजकल के जमाने में थोड़ी बहुत सर्विसेज देनी पड़ती है अपने गुड्स के साथ, इसलिए ये थोड़ी बहुत सर्विस देने के लिए गवर्नमेंट ने एक प्रोविजो अलाउ किया है। और वो ये अगर याद आए तो अच्छी बात, okay proviso two to section ten one, come on, proviso two to section ten one, और इस, इसने थोड़ा यहाँ पे रियायत दी है, और ये रियायत दी है कि ये जो तीन लोग हैं मैन्युफैक्चरर, रेस्टोरेंट कैटरिंग और ट्रेडर, ये जो है कुछ लिमिट तक सर्विस दे सकते हैं अगर इन्हें कंपोजिशन लेवी रखना है। देखो गवर्नमेंट कह रही है कि हमारे अगर आप दो जो आपको सर्विस देना है, लेकिन अगर हमारे से कंपोजिशन लेवी का बेनिफिट लेना है तो टेन वन की स्कीम में आप इतने लिमिट तक जो है सर्विस दे सकते हो, इससे ज्यादा दिया तो उसी दिन कंपोजिशन लेवी विड्रॉ कर ली जाएगी। भाई यहाँ पे ओके कितने लिमिट तक दे सकते हो, तो मे सप्लाई सर्विसेज, ओके ये तीन लोग may supply services up to value कितना, ten percent of turnover in state, किसका, ten percent of turnover in state और union territory, okay in preceding financial year और rupees five lakhs whichever is higher. और ये लिमिट स्टेट वाइज है, हर स्टेट में जहां पे भी आपकी ब्रांच होगी ओके उस स्टेट का जो टर्नओवर इन स्टेट होगा इन प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, ख्याल रहे turnover in state of preceding financial year, हाँ, और union territory in preceding financial year, okay तो पिछले साल का उस स्टेट का जो टर्नओवर है ओके वो टर्नओवर का टेन परसेंट और five lakhs whichever is higher, इतने लिमिट तक आप करंट ईयर में अपने गुड्स के साथ सर्विस दे सकते हो, और जो भी जो गुड्स के साथ सर्विस दोगे वहां ओके आपको वन परसेंट का ही जीएसटी लगेगा। और ये लिमिट स्टेट वाइज है और whichever is higher. Let's take example, आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का turnover in state of Maharashtra होगा और वो सिक्सटी लैक्स है, तो सिक्सटी लैक्स का टेन परसेंट और five lakhs whichever is higher मतलब सिक्स लैक्स आपको मिल जाएगा। ओके, यहाँ ये लिमिट आपको हर स्टेट में मिलेगी। आपका राजस्थान में भी है तो राजस्थान में भी इतना लिमिट तक आप प्रोवाइड कर सकते हो, बट एग्रीगेट टर्नओवर, ओके आप इतनी सर्विस दे सकते हो, but aggregate turnover does not exceed one point five CR. ठीक है, aggregate turnover does not exceed one point five CR. Done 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 done. चलिए ओके, और ये कहते हैं कि जब आप पिछले साल का टर्नओवर इन स्टेट निकालोगे तो उसमें भी इंटरेस्ट कंसीडर नहीं करोगे, इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट नहीं लोगे। लेट्स टेक एग्जांपल, यानी इन सिंपल वर्ड एक लाइन में कहो कि आगे तो मैंने कहा है इंटरेस्ट का एलिमेंट आप कोई कैलकुलेशन में नहीं लोगे, ये मैंने यहां पे लिमिट में दिया है। ओके, अब वो क्या कहते हैं यहां पे ध्यान से सुनिएगा, वो क्या कहते हैं यहां पे ध्यान से सुनिएगा। ओके सुनो, जैसे पिछले साल मेरा टर्नओवर इन स्टेट था sixty lakhs in the state of Maharashtra, sixty lakhs में से यहां पे पांच लाख इंटरेस्ट अमाउंट थी ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट। तो जब आप टेन परसेंट का कैलकुलेशन कर रहे हो तो सिक्सटी माइनस फाइव यानी कितना बचा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव का टेन परसेंट यानी कितना हुआ फाइव पॉइंट फाइव, तो फाइव पॉइंट फाइव और five lakhs which is higher, मतलब मुझे करंट ईयर में कितना सर्विस अलाउ होगा, तो करंट ईयर में मैं यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव तक का सर्विस दे सकता हूं। I hope you understood. Okay, तो ये था regarding to marginal service limit. इसके ऊपर क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस है एग्जाम के लिए। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हो गए वो ध्यान से देख के जाना, स्पेशली आरटीपी के क्वेश्चंस या फिर एग्जामिनेशन क्वेश्चंस, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट हो सकता है मार्जिनल सर्विस पे। ओके, अब ये फटाफट कभी-कभी ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ जाते हैं और ऐसे अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आते हैं तो मार्क्स मत छोड़ना। What are the conditions for eligibility of composition levy under section ten one? Ten one की स्कीम लेना है तो क्या कंडीशंस है? ओके, तो यहाँ पे okay, person opting for ten one scheme, manufacturer हो, कैटरिंग हो, ट्रेडर हो, can not supply any service, can not supply any service unless allowed. Proviso two में जो अलाउ किया मार्जिनल सर्विस उतना अलाउ होगा, बाकी वो सर्विस, बाकी सर्विस नहीं देंगे। अगर बाकी सर्विस दिया तो उसी दिन कंपोजिशन लेवी विड्रॉ हो जाएगी। ये ख्याल में रखना कि these conditions are applicable only for current financial year and not for previous year. Conditions जो दी है only for Only for current financial year. Okay, अब देखो प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त ऐसा हो सकता है कि भाई उसने लास्ट ईयर का डेटा दिया हो, तो लास्ट ईयर में कोई दिक्कत नहीं, आप लास्ट ईयर में नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर सकते हो, इंटरस्टेट सप्लाई कर सकते हो, ईसीओ सप्लाई कर सकते हो, सर्विस कितना भी दो, हमें लास्ट ईयर से कोई कंसर्न नहीं। बस इतना ही है कि aggregate turnover of preceding financial year does not exceed 1.5 CR और 75 लैक्स, बस उतना ही कंसर्न है। ओके, हम अग, ये सारी कंडीशन जो अप्लीकेबल होगी वो करंट फाइनेंशियल ईयर में अप्लीकेबल होगी दोस्तों। कम ऑन यार, कम ऑन, ये सारी कंडीशन अप्लीकेबल होगी वो करंट फाइनेंशियल ईयर में अप्लीकेबल होगी। मतलब क्या? मतलब आपने करंट फाइनेंशियल ईयर में मार्जिनल सर्विस से ज्यादा अगर सर्विस दी तो उसी दिन कंपोजिशन लेवी प्रॉस्पेक्टिवली विड्रॉ होगी, रिट्रोस्पेक्टिवली नहीं, प्रॉस्पेक्टिवली विड्रॉ होगी। लेट्स टेक एग्जांपल, आपका aggregate turnover preceding financial year में 1.5 सीआर है, आपका aggregate turnover preceding financial year में 1.5 सीआर है। ओके, ये बात गलत है, अभी तक आपने अटेंडेंस नहीं लगाई, अटेंडेंस लगाओ, जो भी रह, रह गया अटेंडेंस लगाओ फटाफट। ओके, और अटेंडेंस कैसे लगाना है? लाइक करके। ओके, मैं, मैं चाहता हूं कि मेरे साथ आप इन्वॉल्व हो जाओ REVISION में, मजा आएगा आपको, सारी चीजें कनेक्ट हो जाएगी बॉस। और ये चार्ट और ये क्वेश्चन यार, ओके, बस इतना ही करो, मजा आ जाएगा। बोलो यस सर। ओके, तो चलिए यहां पे <clears throat> अब एक एग्जाम्पल लेता हूं, हम कहां थे? ओके, एग्जाम्पल लेता हूं, मेरा aggregate turnover preceding financial year का, ओके, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का मेरा एग्रीगेट टर्नओवर, मैंने पिछले प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में कुछ भी किया हो, मेरा एग्रीगेट टर्नओवर जो है वो नाइन्टी लैक्स था, नाइन्टी लैक्स था, तो ऐसे केस में मुझे कंपोजिशन लेवी मिल गई। अब कंपोजिशन लेवी में ये करंट फाइनेंशियल में अप्रैल में मेरा टर्नओवर हुआ, ध्यान रखना, अप्रैल में टर्नओवर हुआ बीस लाख, मई में हुआ तीस लाख, पचास लाख का हुआ। करंट ईयर में मैं डेढ़ करोड़ तक एक परसेंट से टैक्स दूंगा, पर अभी तो पचास ही हुआ, ट्वेंटी प्लस थर्टी फिफ्टी हुआ। ओके, तो फिफ्टी का वन परसेंट दिया। अब ओके, क्या हुआ कि मैंने सर्विस दे दी और सर्विस मार्जिनल लिमिट से ज्यादा दे दी। अब जैसे ही मैंने मार्जिनल लिमिट से सर्विस ज्यादा दे दी, कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी। और इस सर डेढ़ करोड़ नहीं, तुम्हारी मार्जिनल लिमिट खत्म हुई, अब तुमको जो भी मार्जिनल लिमिट मिली होगी, ओके, वो खत्म हो गई, खत्म होते ही कंपोजिशन लेवी विड्रॉ हो जाएगी। और अब इसके आगे रिट्रोस्पेक्टिवली नहीं, इसके आगे जो है आपको जो टैक्स देना है वो टैक्स आपको नॉर्मल रेट से देना पड़ेगा। ओके, तो ये, ये जो था ये कंडीशन है। दूसरा, you are not engage in supply of goods और supply of service which are non taxable under GST. मतलब क्या? मतलब देखो, आपको कंपोजिशन लेवी नहीं मिलेगी अगर आप नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो।
या फिर आपने कंपोजिशन लेवी ली और जिस दिन से आपने नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर दिया, नॉन टैक्सेबल मतलब पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, alcoholic liquor for human consumption है, उसी दिन कंपोजिशन लेवी विड्रॉ हो जाएगी करंट फाइनेंशियल ईयर में। अगर सर मैंने पिछले साल नॉन टैक्सेबल सप्लाई किया तो पिछले साल कुछ भी करने यार, पिछले साल से मुझे कोई लेना देना नहीं। ओके, पिछले साल नॉन टैक्सेबल सप्लाई किया होगा, प्रॉब्लम में ऐसा दिया होता है कि in preceding financial year interstate supply किया, अलाउड, पिछले साल अलाउड है, बट एक ही कंडीशन है कि aggregate turnover does not exceeds 1.5 CR और 75 लैक्स। ये सारी कंडीशन करंट ईयर में है। करंट ईयर में जिस दिन भी नॉन टैक्सेबल सप्लाई किया हो उसे कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई किया हो गुड्स और सर्विस का, मतलब क्या, देखो इंटरस्टेट इनवर्ड सप्लाई अलाउड है, मतलब क्या, मतलब ये हुआ कि अगर आपने ओके दिल्ली से माल खरीदा कोई दिक्कत नहीं, कंपोजिशन लेवी मिल जाएगी। रिस्ट्रिक्शन किसके ऊपर है, इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई। अब इंटरस्टेट में क्या आता है, इंटरस्टेट में आता है from one state to another state, one state to union territory, या इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी किया हो, सुनिए ध्यान से, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी किया हो तो आपकी कंपोजिशन स्कीम उसी दिन विड्रॉ कर ली जाएगी, आपको कंपोजिशन लेवी नहीं मिलेगी। उसके बाद में नेक्स्ट क्या, उसके बाद में not engage in ECO supply, जहां टीसीएस कट होते हैं। अब ये तो ओके यहां यस बेटा, अमेजॉन के केस में, स्विगी के केस में, ओके, अगर आप अपना माल ईसीओ के थ्रू बेच रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू बेच रहे हो, अमेजॉन के थ्रू बेच रहे हो, समझ लो मैं एक ट्रेडर हूँ, ओके, और मैं मैन्युफैक्चरर हूँ और मेरा माल मैं अमेजॉन के थ्रू बेच रहा हूँ, जो मेरा टीसीएस काटता है, tax collection at source, okay, under section 52 TCS काट रहा है, तो वो केस में जो ट्रेडर अमेजॉन के थ्रू बेच रहा है या फ्लिपकार्ट के थ्रू बेच रहा है या स्विगी के थ्रू बेच रहा है या रेस्टोरेंट कैटरिंग स्विगी के थ्रू बेच रहा है, तो उससे 150 लाख की कंपोजिशन लेवी नहीं मिलेगी करंट फाइनेंशियल ईयर में, ओके, या उसी दिन विड्रॉ हो जाएगी जिस दिन से उसने ईसीओ सप्लाई चालू कर दिया। Okay, next, not a manufacturer of notified goods. Notified goods में इस बार कुछ गुड्स ऐड किए, वो केयरफुली देख लेना। ओके, जैसे आपको याद होगा तो अगर वो नोटिफाइड गुड्स का मैन्युफैक्चरर होगा, कम ऑन यार, नोटिफाइड गुड्स का मैन्युफैक्चरर होगा तो कंपोजिशन स्कीम जाएगी, ट्रेडर होगा तो मिलेगी, ओके, रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो मिलेगी, मैन्युफैक्चरर होगा तो नहीं मिलेगी। लेट्स टेक एग्जांपल, आइसक्रीम दिया, edible ice, pan masala, aerated water, tobacco, tobacco substitutes. Okay, ये जो है इस, आ, तो कभी-कभी क्या आ जाता है कि डायरेक्टली आ जाता है कि टोबैको, टोबैको सब्स्टिट्यूट्स या एरिएटेड वाटर, तो आपको क्लिक हो जाना चाहिए, तो नोटिफाइड गुड्स है। और ये अगर मैन्युफैक्चर सप्लाई करता है तो कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलती है। और फ्लाई ऐश ब्रिक्स या हाँ, ये अभी नए ऐड हुए हैं। ओके, ये लास्ट टाइम अमेंडमेंट हुई थी कि fly ash bricks, bricks fossil mills and etcetera, तो ये थोड़ा बहुत अमेंडमेंट देख लेना वहां पे। ओके, तो ये कुछ आइटम्स जो है अगर इसके मैन्युफैक्चर हो गए, कम ऑन, मैन्युफैक्चर हो गए तो उसे कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। और उसके बाद में सीटीपी और एनआरटीपी। सर ये सीटीपी क्या होता है? कैजुअल टैक्सेबल पर्सन। ओके, आगे आएगा रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ा होगा। तो आप अगर कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो गए या एनआरटीपी हो गए, नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन हो गए, तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। ओके, तो ये हमने देखा टेन टू की स्कीम।
ओके, टेन टू की स्कीम जो है यहाँ पे कहा नहीं मिलेगी। उसके बाद में एलिजिबिलिटी कंडीशंस, ओके हाँ सॉरी ये तो टेन टू था, चलो हमने टेन वन और टेन वन के साथ टेन टू, ओके जो टेन वन की स्कीम ले रहा है उसको करंट फाइनेंशियल ईयर में ये कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा। अब टेन टू ए की स्कीम क्या है? टेन टू ए की स्कीम प्रीडोमिनेंटली सर्विस प्रोवाइडर के लिए। ओके, मैंने ओनली सर्विस प्रोवाइडर के लिए नहीं कहा, प्रीडोमिनेंटली सर्विस प्रोवाइडर के लिए। ये प्रीडोमिनेंटली सर्विस प्रोवाइडर का मतलब क्या? मतलब आप ओनली सर्विस का बिजनेस कर रहे हो, जैसे प्रोफेशनल कंसल्टेंसी है, ओनली सर्विस का बिजनेस है, ट्रेनिंग कोचिंग ओनली सर्विस का बिजनेस है। तो अगर आप यहाँ पे सर्विस का बिजनेस कर रहे हो तो वो सिचुएशन में आपको टेन वन की स्कीम नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि टेन वन की स्कीम को क्लियर कहती है कि अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हो तो नहीं। और ये भी मार्जिनल सर्विस की लिमिट जो मिली है वो मैन्युफैक्चरर, रेस्टोरेंट और ट्रेडर को मिली है। अगर आप ओनली सर्विस देते हो तो टेन टू तो क्लियर कहता है कि नहीं मिलती है टेन वन की स्कीम। मतलब क्या? मतलब गवर्नमेंट का ऑब्जेक्ट बहुत क्लियर है कि जो सर्विस प्रोवाइडर है उनको डेढ़ करोड़ तक हम कंपोजिशन स्कीम नहीं देंगे। यार डेढ़ करोड़ से सिर्फ वन परसेंट हमें टैक्स देगा, ये तो गलत है ना कि डेढ़ करोड़ तो ओनली वन परसेंट नहीं, सर्विस प्रोवाइडर को हम डेढ़ करोड़ का बेनिफिट नहीं देंगे। हाँ, सर्विस प्रोवाइडर को अगर बेनिफिट लेना है तो पचास लाख तक का बेनिफिट देंगे, वो भी छह परसेंट के हिसाब से। ओके, तो जो सर्विस प्रोवाइडर है तो गवर्नमेंट ने सर्विस प्रोवाइडर के लिए दूसरी कंपोजिशन लेवी बनाई और टेन टू ए पर ख्याल रहे, ये स्कीम मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर को मिल सकती है, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर को भी मिल सकती है जो इधर एलिजिबल नहीं हुए। जनरली थोड़ा ब्रॉड सेंस में समझ लो, फिर टेक्निकल वर्ड्स में जाता है। और वो मैन्युफैक्चरर ट्रेडर ओके जिनके सर्विसेज डोमिनेंट है, जैसा मैं कोई यहाँ पे मैं भी बुक सेल करता हूँ लेकिन मेरी ट्रेनिंग कोचिंग सर्विस डोमिनेंट है, बुक्स छोटे कभी कभी सेल कर लेता हूँ, उसका भी ट्रेडिंग होता है। तो जो ऐसे ट्रेडर है, जैसे एक सर्विस सेंटर, सर्विस सेंटर का मेन डोमिनेंट सर्विस है, कभी कभी ट्रेडिंग भी कर लेता है, स्पेयर पार्ट्स भी बेच देता है, तो वो ट्रेडर है या छोटे छोटे मैन्युफैक्चरर है। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे ऐसा मत समझना कि ये ओनली सर्विस प्रोवाइडर के लिए है, ये वो भी मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर ओके जो टेन वन में एलिजिबल नहीं हुए, टेन, टेन वन में एलिजिबल नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? क्योंकि उनकी सर्विसेज बहुत ज्यादा है, मार्जिनल सर्विस से ज्यादा है। ओके, तो ऐसे छोटे ट्रेडर जिनकी सर्विसेज बहुत ज्यादा है और मार्जिनल सर्विस से ज्यादा है, ऐसे मैन्युफैक्चरर जिनकी सर्विसेज बहुत ज्यादा है, मार्जिनल से ज्यादा है, और वो टेन वन टेन टू में एलिजिबल नहीं हुए, वो यहाँ पे टेन वन टेन टू में एलिजिबल नहीं हुए, वो टेन टू ए की स्कीम लेंगे। टेन टू ए ख्याल रखना, ऐसा लिखना है आपको, वो ten two A small A नहीं लिखना है। ओके, समझा कि नहीं समझा? यस बोलिए। ओके, और यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं अटेंडेंस लगाए कि नहीं लगाए? यस बोलिए। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में बेटा ध्यान सुनो, कि ये भी रजिस्टर्ड पर्सन को मिलती है whose aggregate turnover in preceding financial year जो है 50 लैक्स या उससे कम होना चाहिए। ओके, तो ही उसकी कंपोजिशन स्कीम मिलेगी और ये हर पर्सन को मिलेगी जो 10-1 10-2 के लिए एलिजिबल नहीं हुआ। ओके, मतलब एक प्योरली सर्विस प्रोवाइडर हो तो आप यहाँ एलिजिबल नहीं हुए, ध्यान सुनना, आप प्योरली सर्विस प्रोवाइडर हो तो आप यहाँ एलिजिबल नहीं हुए, तो फिर टेन टू ए में 50 लाख की स्कीम आप ट्राई कर सकते हो। ओके, तो आप अगर मैन्युफैक्चरर हो पर आपकी सर्विस बहुत ज्यादा है तो फिर आप यहाँ एलिजिबल नहीं होगे क्योंकि सर्विस मार्जिनल सर्विस से ज्यादा है, तो फिर आप यहाँ ट्राई कर सकते हो। आप अगर ट्रेडर हो और आपकी सर्विस बहुत ज्यादा है, प्रीडोमिनेंट सर्विस है, तो आप यहाँ ट्राई कर सकते हो। मतलब क्या? मतलब ये ten two A scheme predominantly service provider को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। यहां तक समझा क्या? बोलिए यस। ओके, अब टेन टू ए जो है, टेन टू ए में सेम कंडीशन है जो आप, हमने यहाँ पे, इसलिए देखो आपको बहुत अच्छा मैच करके दिया। टेन टू ए की स्कीम लेना है 50 लाख की, तो उसमें भी आपने नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं करना चाहिए। अब देखो पहली कंडीशन तो डाल नहीं सकते ना, क्योंकि इधर हमने पहली कंडीशन क्या डाली है कि वो सब सर्विस में नहीं होना चाहिए, यहां तो नहीं डाल सकते ना, ऐसे कैसे डालेंगे यार, ये स्कीम ही तो सर्विस प्रोवाइडर की है, अगर ये स्कीम ही सर्विस प्रोवाइडर की है तो यहां कैसे ये कंडीशन डालेंगे। तो यहां पे जो है, हाँ बाकी कंडीशन सेम है कि उसने नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं करना चाहिए, उसने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं करना चाहिए, उसने ईसीओ सप्लाई नहीं करना चाहिए, वो नोटिफाइड गुड्स का, नोटिफाइड गुड्स यानी वही नोटिफाइड गुड्स का मैन्युफैक्चर नहीं होना चाहिए और सीटीपी एनआरटीपी नहीं होना चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में ये कंपोजिशन स्कीम उसको यहाँ पे मिल जाएगी और ये कंडीशंस हमने देखी। उसके बाद में, उसके बाद में proviso to section ten two, okay, proviso to section ten two क्या कहता है? ये कहता है कि eligibility criteria for composition scheme, sorry sorry proviso ten two, ten two ये कहता है अगर ये स्कीम मिलेगी तो सबको मिलेगी, नहीं तो किसी को नहीं मिलेगी। मतलब क्या? मतलब ये, ये इंस्टीट्यूट का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत सी बार क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई मेरी एक से ज्यादा ब्रांचेस है, महाराष्ट्र में है, राजस्थान में है, गोवा में है, ओके, और मेरा एग्रीगेट टर्नओवर सबका मिला के अभी छोटा है, भाई मैं ब्रांचेस तो बड़ी बना लेता हूँ, अलग अलग जगह बना लेता हूँ, पर मेरा एग्रीगेट टर्नओवर जो है कम है, ओके, तो मुझे सिर्फ महाराष्ट्र में कंपोजिशन स्कीम लेनी है और अदर स्टेट में नहीं लेनी है, तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? नहीं। अगर कंपोजिशन स्कीम एलिजिबल होगी तो सबके लिए एलिजिबल होगी, मिलेगी तो सबको मिलेगी, नहीं तो किसी को नहीं मिलेगी। ओके, यानी कोई भी एक ब्रांच इनएलिजिबल हो गया, कम ऑन, कोई भी एक ब्रांच इनएलिजिबल हो गया तो उसको कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी। अब देखो समझ लो मैंने महाराष्ट्र में भी ली है, राजस्थान में भी ली है मेरी ब्रांच में, पर राजस्थान वाले ने इंटरस्टेट सप्लाई कर दिया, जो राजस्थान की मेरी ब्रांच है उसने इंटरस्टेट सप्लाई कर दिया, गया, वहां विड्रॉ हुआ तो सबका विड्रॉ हो जाएगा, वहां विड्रॉ हो गया तो सबका विड्रॉ हो जाएगा। तो कंपोजिशन स्कीम मिलेगी तो सबको मिलेगी, नहीं तो किसी को नहीं मिलेगी। और एक एग्जांपल लेता हूं, समझ लो आपकी ब्रांच मणिपुर में है और एक ब्रांच महाराष्ट्र में है। अब महाराष्ट्र के लिए 1.5 करोड़ का लिमिट है, मणिपुर के लिए यहां पे 75 लाख का लिमिट है। अब प्रॉब्लम क्या है, अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पिछले साल का 90 लैक्स होगा, एग्रीगेट मतलब महाराष्ट्र और मणिपुर का मिला के आपका एग्रीगेट टर्नओवर कितना होगा, 90 लैक्स। अगर आप महाराष्ट्र के एंगल से देखो तो 1.5 करोड़ के नीचे है, लेकिन आप मणिपुर के एंगल से देखो तो 75 लाख के ऊपर है, तो 75 लाख के ऊपर है, इसलिए मणिपुर ब्रांच एलिजिबल नहीं हुआ। और बॉस अगर मणिपुर ब्रांच एलिजिबल नहीं हुआ ना तो महाराष्ट्र को भी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर एक को नहीं मिला तो किसी को नहीं मिलेगा। ओके, तो आई होप आप ये तीनों एग्जाम्पल से समझ गए होंगे प्रोविजो टू सेक्शन 10(2 क्या कहता है। और सेम प्रोविजो 10(2A के स्कीम में भी है, यानी दोनों के लिए कॉमन प्रोविजो है कि अगर मिलेगी तो सबको मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। ओके, यहां पे यहां तक समझा नहीं समझा मुझे आंसर दीजिए बेटा, यहां तक समझा नहीं समझा फटाफट आंसर दीजिएगा। यस बोलो बेटा, बोलो बोलो बोलो, समझा है नहीं समझा? वेरी गुड। चलो अब सेक्शन 10(3 क्या कहता है? सेक्शन 10(3 कहता है eligibility criteria for composition scheme. मतलब अगर आपने प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्न और कंडीशन फुलफिल कर दिया, ये स्कीम में या ये स्कीम में कंडीशन अगर आपने फुलफिल कर दिया, तो आपको करंट ईयर में कितने लिमिट तक एलिजिबल होगा कंपोजिशन स्कीम, तो आपको उतना ही, मतलब in current financial year okay आपकी composition scheme current financial year आपकी कंपोजिशन स्कीम उस दिन लैप्स हो जाएगी जिस दिन आपका एग्रीगेट टर्नओवर 150 लैक्स या 75 लैक्स या 50 लैक्स खत्म हो जाएगा। मतलब आप करंट ईयर में क्या पूरा साल 1% 5% में दोगे? नहीं, आप जो है करंट ईयर में जो टैक्स दोगे 1.5 करोड़ तक, जिस ओके एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट सारी ब्रांचेस का मिला के 1.5 करोड़ तक या 50 लाख या 75 लैक्स तक ओके आप यहाँ पे ये रेट में टैक्स दे सकते हो। भाई रेट क्या है कंपोजिशन स्कीम के, ध्यान सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेट क्या है कंपोजिशन स्कीम के? अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो CGST, SGST 5.0.5, 0.5 मतलब 1% और 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट लेना है, क्योंकि आपको स्टेट वाइज टैक्स देना पड़ता है। Catering restaurant 2.5, 2.5 of turnover in state, और ट्रेडर होगा, ट्रेडर होगा तो 1% रेट है और 1% ऑफ टर्नओवर ऑफ टैक्सेबल, यहां यहां स्पेशली सुनना, turnover of taxable supply of goods और सर्विसेज इन अ स्टेट।
स्टेट और यूनियन टेरिटरी, और आप टेन टू ए की स्कीम में होगे तो सिक्स परसेंट का रेट दिया है। कम ऑन, टेन टू ए की स्कीम में होगे तो आपको क्या, ओके, सिक्स परसेंट का रेट दिया है turnover in state, turnover in state. और ये स्कीम ऑप्शनल है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये स्कीम ऑप्शनल है, मतलब कंपलसरी नहीं है, आपको लेना है तो ले सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मल स्कीम में जा सकते हो। एक जो मैं डिफरेंस बताना चाहता हूं, डिफरेंस ये है कि पहले इसमें टर्नओवर इन स्टेट दिया है, दूसरे इसमें टर्नओवर इन स्टेट दिया है, और ये सिक्स परसेंट में भी टर्नओवर इन स्टेट दिया है। लेकिन स्पेशली ट्रेडर के लिए जो गुड्स में सप्लाई करता है उसके लिए turnover of taxable supply of goods और सर्विस क्या है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जब भी मैं टर्नओवर इन स्टेट कहूंगा, टर्नओवर इन स्टेट कहूंगा तो आपको taxable supply plus exempt plus nil, इसका वन परसेंट और फाइव परसेंट निकालना है। यानी उसमें अगर एग्जाम सप्लाई होगा तो वो भी ऐड करना है, नील रेट होगा वो भी ऐड करना है, और उसका वन परसेंट। मतलब ये हुआ सर हम ये वन परसेंट एग्जाम का भी देंगे। हाँ, अगर आप मैन्युफैक्चरर है, रेस्टोरेंट कैटरिंग है, तो आप तीनों का ऐड करके वन और फाइव दोगे। ओके, क्योंकि turnover in state includes all taxable supply, all exempt supply, nil rate supply. Export होगा तो कंपोजिशन स्कीम मिलती नहीं है क्योंकि एक्सपोर्ट तो इंटरस्टेट है, नॉन टैक्सेबल तो इंटरस्टेट है। हाँ, लेकिन आपका एग्जम्प्ट होगा, ओके, ओनली एग्जम्प्ट या नील रेट होगा तो वो ऐड कर कर वन परसेंट होगा। लेकिन ट्रेडर के केस में, कम ऑन यार, ट्रेडर के केस में okay, turnover of taxable supply of goods और service in the state, trader के केस में ओके आपको एग्जम्प्ट ऐड नहीं करना है, ओके, नील रेट ऐड नहीं करना है, ओनली टैक्सेबल लेना है। आपको लिखना है तो लिख देना यहाँ पे, डोंट ऐड एग्जम्प्ट और नील, डोंट ऐड एग्जम्प्ट और नील रेट, ये आपको ऐड नहीं करना है। डन। हाँ, अब जो छह परसेंट वाला स्कीम है टेन टू ए का, ओके, वो भी टर्नओवर इन स्टेट का है, उसमें भी टैक्सेबल टर्नओवर इन स्टेट मतलब जब छह परसेंट निकालोगे तो आपको taxable plus exempt plus nil rate, इसका छह परसेंट निकालना है। यानी आपको एक ही केस में टैक्सेबल लेना है, वो है ट्रेडर, बाकी सारे केस में आपको taxable plus exempt plus okay. तो आप जब करंट ईयर का कंपोजिशन लेवी में जीएसटी कैलकुलेट करोगे, करंट ईयर का कंपोजिशन लेवी में जीएसटी कैलकुलेट करोगे तो आपको ट्रेडर के केस में सिर्फ टैक्सेबल का लेना है, बाकी के केस में आपको एग्जाम प्लस नील रेट सारा ऐड कर देना है। ओके, तो ये हमने देखा। चलो आ जाते हैं other conditions for composition levy. Okay, composition levy के अदर कंडीशंस ये है कि आप आउटवर्ड सप्लाई पर टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते, आप आईटीसी नहीं ले सकते और आप टैक्स इनवॉइस नहीं दे सकते। उसके बाद में ओके, यहाँ पे अगर आपने कंपोजिशन स्कीम आपको नहीं मिलती है तभी भी आपने ले ली, ओके, जबकि नहीं मिलती है आपको कंपोजिशन स्कीम कुछ कंडीशंस के वजह से, क्योंकि आप इंटरस्टेट कर रहे हो या जो भी है, पर आप ले रहे हो तो आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी और सेक्शन 73, 74 की एक्शन भी ली जाएगी और आपसे पूरा टैक्स भी मांगा जाएगा।
उसके बाद में रूल 5 की कुछ कंडीशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बिल ऑफ सप्लाई बनाओगे और बिल ऑफ सप्लाई पे ओके आप टेन वन की स्कीम ले रहे हो या टेन टू ए की स्कीम ले रहे हो, आप बिल ऑफ सप्लाई बनाओगे और बिल ऑफ सप्लाई पे क्लियरली लिखोगे composition taxable payer not eligible for supplies, मतलब आपके इनवॉइस में ये टाइटल होना बहुत जरूरी है, ये लिखा होना जरूरी है। और आप अपने बिजनेस प्रीमाइसेस पे क्लियरली डिस्प्ले में लिखोगे कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन, ये आप क्लियरली लिखोगे। ओके, उसके बाद में कुछ प्रोसीजर। ओके, कंपोजिशन स्कीम अगर आपको लेनी है, मैंने अब सारे पॉइंट्स कवर कर लिए बॉस, इतना पढ़ लो, क्वेश्चन देख लो, बात खत्म। ओके, सारे पॉइंट्स मैंने। इंटीमेशन बाय अनरजिस्टर्ड पर्सन मतलब क्या, अगर आपको कंपोजिशन लेवी ले, लेनी है ओके, तो रजिस्ट्रेशन तो करवाना पड़ेगा, और आप इसके पहले अनरजिस्टर्ड थे, क्यों? क्योंकि 20 लाख तक का टर्नओवर तक आप अनरजिस्टर्ड हो। अब आज आपका 20 लाख का टर्नओवर क्रॉस हो रहा है, तो आज अगर आपका 20 लाख का टर्नओवर क्रॉस हो रहा है और अब आप रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहे हो, तो जब पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए जाओगे तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म में R E G zero one registration form में एक ऑप्शन होता है और वो है कि कंपोजिशन लेवी, उस पर आप टिक कर दो, उस पर टिक कर दो तो वही इंटीमेशन मान लिया जाएगा। लेकिन लेकिन अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो, मतलब आपने रजिस्ट्रेशन पहले ही ले लिया और आपका एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ पचहत्तर लाख या पचास लाख से नीचे है, तो वो सिचुएशन में आपको स्पेशल इंटीमेशन C M P zero two form में देना पड़ेगा। अब ध्यान से सुनना, मेरा एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा देखो, कंपोजिशन लेवी जो है आपको हर वो साल मिलेगी अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में ओके 1.5 CR 75 लाख या 50 लाख से नीचे होगा। यानी समझ लो आपने ये साल कंपोजिशन लेवी लिया, नेक्स्ट ईयर नहीं मिला क्योंकि टर्नओवर बढ़ गया, उसके नेक्स्ट ईयर आपने वापस ले सकते हो, क्यों? क्योंकि टर्नओवर कम होगा प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का। तो जब जब भी आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर डेढ़ करोड़ के नीचे जाएगा या पचहत्तर लाख या पचास लाख के नीचे लाएगा तो आप कंपोजिशन स्कीम ले सकते हो। उसके बाद में ओके, यहाँ अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो इंटीमेशन C M P zero two में देना पड़ेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपकी एक से ज्यादा ब्रांचेस है इंडिया में तो क्या सभी जगह इंटीमेशन देने की जरूरत नहीं है? सॉरी सॉरी सभी जगह इंटीमेशन देना पड़ेगा क्या? नहीं। आपने अगर कोई एक प्लेस से, जैसे महाराष्ट्र से मैंने इंटीमेशन दे दिया कि मैं कंपोजिशन स्कीम ले रहा हूं, तो ये अज्यूम कर लिया जाएगा कि पूरे इंडिया के ब्रांचेस के लिए, यानी deem to be an intimation in respect of all place of business registered under same PAN, सारे इंडिया के लिए आपने इंटीमेशन दे दिया। एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है कि क्या मुझे हर ब्रांच के लिए सेपरेट इंटीमेशन देना पड़ेगा? नहीं। ओके, उसके बाद में इफेक्टिव डेट। ओके, तो जनरली अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का डेढ़ करोड़ से कम होगा तो आपको पहले ही, यानी ईयर स्टार्ट होने के पहले ही आपको यहाँ पे इंटीमेशन देनी पड़ेगी और आपको फर्स्ट अप्रैल से कंपोजिशन स्कीम लागू हो जाएगी।
उसके बाद में वैलिडिटी ऑफ कंपोजिशन स्कीम, जब तक आप सारी कंडीशन फुलफिल करते हो तब तक आपकी कंपोजिशन स्कीम वैलिड रहेगी। पर जैसे ही आपने ओके एग्रीगेट टर्नओवर क्रॉस कर दिया 150 लैक्स, 50, 50 या 75 या 10-2 की कंडीशन कोई फुलफिल नहीं की, उसी दिन आपकी कंपोजिशन लेवी विड्रॉ कर ली जाएगी। Person ceases to fulfil above condition, तो जैसे ही ओके जो 10-2 की कंडीशन दी है या 10-2A की कंडीशन दी है, जब तक वो फुलफिल करता है ठीक है, जब तक अगर वो यहाँ पे सीजेस टू फुलफिल यानी अगर उसने कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो गई तो उसको एक फॉर्म देना पड़ता है CMP 04 में। सर फॉर्म याद करने है क्या? नहीं, अगर याद हो जाए तो अच्छी बात, 7 डेज में देना पड़ेगा। ओके, क्या अब नेक्स्ट पॉइंट है, कंपोजिशन स्कीम से मैं वॉलंटरी बाहर आ सकता हूँ क्या? अब मैं कंपोजिशन स्कीम ले लिया लेकिन अब मुझे ना बाहर आना है कंपोजिशन स्कीम के, क्योंकि मैं एक बहुत बड़ा मशीन खरीद रहा हूँ और मुझे आईटीसी चाहिए, तो मुझे आईटीसी चाहिए तो मुझे अब बाहर आना है, या मेरे अब कस्टमर बी टू बी ज्यादा आ रहे हैं, ओके मुझे बाहर आना है, अभी भी मेरा लिमिट बाकी है, एक सौ डेढ़ करोड़ का लिमिट मिला है, उसमें से 70 लैक्स का लिमिट मैंने यूज किया है और अभी बाकी 80 लाख का लिमिट बाकी है, पर मुझे बाहर आना है कंपोजिशन स्कीम के। आप बाहर कभी भी आ सकते हो, डरो मत, बस आपको एक फॉर्म देना है विड्रॉल ऑफ कंपोजिशन स्कीम का CMP 04, और आप बाहर कभी भी आ सकते हो। सर ये बताइए कि जब मैं बाहर आ रहा हूं तो मुझे रिट्रोस्पेक्टिवली पूरा टैक्स नॉर्मल रेट से देना पड़ेगा? नहीं, आपको प्रोस्पेक्टिवली जो आपने कंपोजिशन लेवी में दे दिया दे दिया 70 लाख का, अब इसके आगे जो आप टैक्स दोगे वो नॉर्मल रेट से आप टैक्स दोगे। और जैसे आप कंपोजिशन लेवी से बाहर आ गए तो आपको अपने स्टॉक का पूरा डिटेल्स देना पड़ता है, as well as tax invoice उसके बाद में इशू करना पड़ता है। कंपोजिशन स्कीम में फॉर्मेलिटीज कैसी होगी? तो कंपोजिशन स्कीम में फॉर्मेलिटीज होगी कि आप क्वार्टरली स्टेटमेंट दोगे, रिटर्न नहीं, क्वार्टरली स्टेटमेंट दोगे, और हर क्वार्टर होने के बाद 18 तारीख को आप उसका ओके जीएसटी पे करोगे गवर्नमेंट को, तो 18 को पे करोगे और स्टेटमेंट दोगे CMP 08 में। उसके बाद में रिटर्न जो आप फाइल करोगे वो पूरे ईयर का फाइल करोगे और वो थर्टीथ अप्रैल यानी थर्टी फर्स्ट मार्च का ईयर खत्म होने के बाद आप 30 अप्रैल तक जीएसटी आर फोर दोगे और आप एनुअल रिटर्न भी दोगे जीएसटी आर नाइन ए में। तो यहां तक हमारी प्रोसीजर सारी कंपोजिशन लेवी में खत्म हो जाती है। ओके, और मैंने यहाँ इंटरेस्ट के कैलकुलेशन दिए है, ये इंटरेस्ट के कैलकुलेशन देख लेना। मैं एक लाइन में कहना चाहूंगा कि जब भी कोई कैलकुलेशन करो, ओके, आप क्या कैलकुलेशन करते हो कंपोजिशन लेवी में? एग्रीगेट टर्नओवर पिछले साल का, एग्रीगेट टर्नओवर करंट ईयर का। जब भी कोई एग्रीगेट टर्नओवर जब भी कैलकुलेट करो तो इंटरेस्ट मत लेना, इंटरेस्ट मत लेना। ओके, जब भी आप टर्नओवर इन स्टेट कैलकुलेट करोगे तो इंटरेस्ट मत लेना। जब भी आप 10% का कैलकुलेशन करोगे तो इंटरेस्ट मत लेना। इन शॉर्ट आप जो है इंटरेस्ट कहीं पे भी कंसीडर नहीं करोगे ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट। चलो ये भी पढ़ लेते हैं। ओके, ये देखो, aggregate turnover of XYZ Limited in preceding financial year 152 lakhs, which includes interest on loan advances or deposit 3 lakhs. Whether composition levy is available in current financial year. Okay, 152 था, इंटरेस्ट 3 लाख था, 152 माइनस 3 यानी 149 हुआ। यस, वो 150 से नीचे है। ओके, तो मुझे कंपोजिशन लेवी मिल जाएगी। अगर आप 75 लैक्स की लिमिट में हो तो वो डिडक्ट करो। आप <coughs> सॉरी बेटा, आप 50 लाख के लिमिट में हो तो वो आप डिडक्ट करो। चलो दूसरा एग्जांपल लेते हैं। XYZ Limited has opted composition levy in current financial year. Okay, उसने कंपोजिशन स्कीम ले ली। <coughs> सॉरी सॉरी बेटा, एक मिनट। हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही है? हेलो, आ जाएगी आ जाएगी आवाज आ जाएगी। हाँ, दूसरा हम यहाँ पे लेते हैं XYZ Limited has opted composition levy, second वाला। अब उसने कंपोजिशन लेवी ले लिया, ओके, और लिया मतलब उसका टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का थ्रेशोल्ड लिमिट से कम था। करंट ईयर में टिल सितंबर उसका एग्रीगेट टर्नओवर 155 लैक्स हुआ, जिसमें 10 लैक्स का इंटरेस्ट इंक्लूडेड था। तो बताओ करंट ईयर में तो मुझे कंपोजिशन लेवी 1.5 करोड़ तक मिलेगी, पर क्या मेरा लिमिट एग्जॉस्ट हो गया? नहीं। करंट ईयर का जब एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे तो 155 माइनस 10 मतलब आपका लिमिट जो अभी तक एग्जॉस्ट हुआ वो 145 हुआ, यानी अभी भी आप बचे हुए 5 लैक्स का आप यहाँ पे कंपोजिशन लेवी ले सकते हो।
ओके, तो अभी भी आप जो है, यानी जब आप इंटरेस्ट निकालोगे तो प्रीवियस ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर एक्सक्लूड, करंट ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर एक्सक्लूड, डन। उसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, manufacturer of PQR limited has obtained composition levy in current financial year. Okay, composition levy उसने ले लिया। ओके, अब आगे टैक्सेबल सप्लाई ऑफ गुड्स है 20 lakhs, taxable supply of service है 2 लैक्स, एग्जाम सप्लाई 1 लाख और इंटरेस्ट ऑन लोन और डिपॉजिट 0.5 लैक्स। Calculate GST payable. जब आप जीएसटी निकालोगे 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट, पहली बात तो मैन्युफैक्चरर है, मैन्युफैक्चरर है तो इसका टैक्सेबल प्लस एग्जाम ऐड करना पड़ेगा, तो 20 गुड्स का लो, सर्विस 2 ले लो, 22 हो गया, एग्जाम भी ऐड करो, एग्जाम यानी क्या कितना हो गया आपका 23, पर इंटरेस्ट नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि जब आप टर्नओवर इन स्टेट निकालते हो तो टर्नओवर इन स्टेट में भी इंटरेस्ट को एक्सक्लूड कर रहे हो, तो जब आप 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट दोगे तो आप उसमें इंटरेस्ट को एक्सक्लूड करोगे। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट यहाँ पे ABC limited has turnover in state of Maharashtra preceding financial year. पिछले साल एबीसी लिमिटेड का महाराष्ट्र का टर्नओवर 80 लाख था, turnover include 7 lakhs for interest, ये 80 में इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड था। Whether ABC limited is eligible for composition levy in current financial year, क्या उसे करंट फाइनेंशियल ईयर में कंपोजिशन लेवी मिलेगी? तो पहली बात तो एबीसी लिमिटेड है, महाराष्ट्र में था। ओके, अगर हम अज्यूम करके चलते हैं कि भाई ये सप्लाई ऑफ गुड्स में है, ओके, और ये ट्रेडर है या फिर मैन्युफैक्चरर है, तो 80 माइनस 7, पिछले साल का जब एग्रीगेट टर्नओवर निकालोगे तो 80 माइनस 7 यानी कितना है 73, 73 आया, मतलब ये हुआ कि वो कंपोजिशन लेवी मिलेगी। अब आगे क्या पूछते हैं, also what is the amount of marginal limit of service available. जब आप करंट ईयर का मार्जिनल सर्विस लिमिट निकाल रहे हो तो आप कैसे निकालोगे करंट ईयर का मार्जिनल सर्विस लिमिट? ओके, तो पिछले साल का जो टर्नओवर इन स्टेट था, कितना था आपका टर्नओवर इन स्टेट पिछले साल का 80 लैक्स, उसका 10%। पर ख्याल रहे जब आप पिछले साल का टर्नओवर इन स्टेट लेते हो तो उसमें से इंटरेस्ट एक्सक्लूड करना, इंटरेस्ट एक्सक्लूड करना मतलब 80 माइनस 7 यानी कितना हुआ 73, 73 का 10% और 5 लैक्स विच एवर इज हायर, वो आपकी मार्जिनल लिमिट की सर्विस होगी। नाउ नीचे क्या दिया देखो, continuing the above example ABC limited where marginal limit of current financial year 7.3 lakhs मिलेगा। Okay, in current financial year till September ABC made supply of 75 lakhs and supply of service 9 lakhs. Okay, जिसमें इंटरेस्ट 2 लैक्स है, तो क्या उसकी लिमिट एग्जॉस्ट हुई? थोड़ा ये क्वेश्चन का समझ लो। आपको करंट ईयर में सेवन, 7.3 लैक्स का मार्जिनल लिमिट मिला है सर्विस, यानी करंट ईयर में आप 7.3 लैक्स तक सर्विस दे सकते हो।
अब उन्होंने सितंबर एंड तक का डेटा दिया, उन्होंने कहा कि गुड्स तो 75 लाख हो गया और सर्विस 9 लाख होगी। ओह, सर्विस 9 लाख होगी, मतलब 7.3 के ऊपर चलेगी। तो 7.3 के ऊपर चलेगी तो क्या अब लिमिट विड्रॉ हो जाएगी क्या? नहीं। जब करंट ईयर का मार्जिनल लिमिट निकाल रहे हो तो उसमें भी इंटरेस्ट एक्सक्लूड करो, मतलब 9 माइनस 2, यानी 9 माइनस 2 अगर आप एक एक्सक्लूड करोगे तो कितना हुआ? 7। 7 अगर होता है तो वो अभी भी 7.3 के नीचे है, ओके, और 7.3 के नीचे है तो आपको जो है कम अभी भी मा-, सर्विस की मार्जिनल लिमिट 0.3 बाकी है। ओके, इन सिंपल वर्ड मेरा ये कहना है कि जो भी इंट-, इंटरेस्ट सब में से एक्सक्लूड कर देना। अगर ये कहा एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूडेड एक्सक्लूड, टर्नओवर इन स्टेट में एक्सक्लूड, ओके, प्रीवियस ईयर के टर्नओवर में होगा तो एक्सक्लूड, वो, वो एक्सक्लूड करके कैलकुलेशन करना, या आपके मार्जिनल सर्विस में होगा तो एक्सक्लूड। ओके, तो इस तरह से ओके हमने सारे कॉन्सेप्ट देख लिए यहाँ पे कंपोजिशन लेवी के। ओके, मजा आया बेटा? यस और नो? मजा आया क्या? चलिए तो हमारे ये सुपर 50 के क्वेश्चंस फटाफट देख लेते हैं। चैप्टर है आरसीएम। चैप्टर कौन सा है बेटा? आरसीएम। चलो देखो यहाँ पे, Messrs XYZ Private Limited is a trading company engaged in the supply of goods and services and registered under GST. ठीक है। From the following de- information determine person liable to pay goods and service tax, both supplier and recipients are located in India. पहला, XYZ Limited avail service of Vimal Goods Transport Agency. XYZ ने सर्विस लिया और वो विमल गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी का जीटीए का सर्विस लिया, transportation of goods by road, by मतलब जीटीए का सर्विस लिया from, uh, road from factory located in Pune to Satara depot and paid freight of rupees 1 lakh where GST is charged at the rate applicable. Vimal Goods Transport Agency is registered under GST and exercise the option to pay tax under forward charge. Oh हो, तो अब यहाँ पे जीटीए जो है, जीटीए ने रजिस्ट्रेशन लिया है और फॉरवर्ड चार्ज में जीटीए टैक्स दे रहा है। अगर फॉरवर्ड चार्ज में जीटीए टैक्स दे रहा है तो XYZ is not liable to pay tax. Okay, उसका टैक्स जीटीए ही देगा। What will be your answer if GTA is not exercise the option to pay tax under forward charge? अगर जीटीए फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन नहीं लेता है, then recipient is a body corporate, okay, uh, who is liable to pay freight. तो 1 लाख पे रिवर्स चार्ज में यहाँ पे कौन टैक्स देगा? तो ओके, एक लाख पे XYZ limited body corporate है और रिवर्स चार्ज में टैक्स देगा। ओके, यहाँ पे चलिए, और वो बॉडी कॉर्पोरेट भी है, वो रजिस्टर्ड पर्सन भी है, ओके, रजिस्टर्ड अंडर जीएसटी भी है, तो रिवर्स चार्ज में जीटीए टैक्स देगा। देखो और लिखना कैसे, लिखना इसको, ओके, राइटिंग प्रैक्टिस में पहले लीगल प्रोविजन क्या है, फिर डिस्कशन क्या है, बहुत अच्छा तरीका है लिखने का। नाइन थ्री में okay, read with notification, if transportation of service by road by GTA to a specified recipient, तो body corporate establish under law और लायबल टू पे टैक्स। लेकिन, लेकिन अगर GTA exercise the option to pay under forward charge, तो वो केस में जीटीए फॉरवर्ड चार्ज में टैक्स देगा। In given case XYZ Limited is a specified recipient, a body corporate established under any law. However, GTA exercise the option to pay forward charge. Okay, tax invoice में भी वो डिक्लेयर कर रहा है। Therefore, Vimal Goods Transport Agency is liable to pay tax and not XYZ. लेकिन in second case GTA has not exercised the option, then XYZ Limited उसका टैक्स पे करेगा। भाई समझ में आया क्या? पहला ए, ए समझ में आया तो ए टाइप कीजिएगा फटाफट। उसके बाद में next, due to conflict arise in company, XYZ Limited availed legal service from VHB and Company, partnership firm of advocate. भाई XYZ ने लीगल सर्विस लिया और लीगल सर्विस जो लिया वो पार्टनरशिप फर्म से लिया, तो अगर पार्टनरशिप फर्म से लीगल सर्विस लिया और ये बिजनेस एंटिटी है इन अ टैक्सेबल टेरिटरी, तो क्या यहाँ रिवर्स चार्ज लग जाएगा? यस, रिवर्स चार्ज लग जाएगा। तो देखो बी यहाँ पे, ओके, बी क्या कहता है, सेक्शन नाइन थ्री, सेक्शन नाइन थ्री में लीगल सर्विस अगर आप लेते हो, ओके, सेक्शन नाइन थ्री में लीगल सर्विस आप लेते हो और firm of advocate of business entity, तो वो केस में यहाँ पे बिजनेस एंटिटी लायबल होगी फॉर पेमेंट ऑफ टैक्स। चलिए next third, okay, government has provided infrastructure support service to XYZ Limited for rupees 14 lakhs. Government कोई भी सर्विस, कोई भी सर्विस अगर बिजनेस एंटिटी को देता है other than department of post, renting of immovable property, वो भी रजिस्टर्ड को दिया तो रिवर्स चार्ज है, तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, वेसल और एयरक्राफ्ट या ट्रांसपोर्टेशन सर्विस, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विस है और उसने एक्सवाईजेड को दिया तो यहाँ पे भी रिवर्स चार्ज आ जाएगा। आंसर आप देख सकते हो। Next, XYZ Limited provide sponsorship service to Mister Bhagat for cultural event. अब देखो स्पॉन्सरशिप सर्विस दिया और ये एक्सवाईजेड ने दिया और मिस्टर भगत को दिया, तो स्पॉन्सरशिप सर्विस में हमने क्या देखा था? स्पॉन्सरशिप सर्विस में हमने ये देखा था कि service provider is any person और सर्विस बॉडी कॉर्पोरेट को दिया या पार्टनरशिप फर्म को दिया तो रिवर्स है। यहां सर्विस बॉडी कॉर्पोरेट को नहीं दिया, यहां पे सर्विस इंडिविजुअल को दिया तो यहां रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं होगा। ओके, डी क्लॉज में वो फॉरवर्ड चार्ज में लायबल होगा। ओके, सर्विस अगर बॉडी कॉर्पोरेट और पार्टनरशिप फर्म को दिया तो रिवर्स है। कंपनी ने सर्विस इंडिविजुअल को दिया है, इंडिविजुअल को दिया है, इसलिए वहां फॉरवर्ड चार्ज एप्लीकेबल किया जाएगा। ये समझ में आया? चलिए okay, E XY Limited also provide service to Star Industry Limited USA, value of being 7 lakh. अब XYZ Limited ने सर्विस दिया स्टार इंडस्ट्रीज को यूएसए, वैल्यूइंग सेवन लाख, बाहर सर्विस दिया तो यहाँ रिवर्स चार्ज का सवाल ही नहीं आता है। ओके, ये एक्सपोर्ट सर्विस हो सकती है और यहाँ जीरो रेट का बेनिफिट मिल सकता है। उसके बाद में Mister X is an executive director and employee of XYZ limited. अच्छा, out of total remuneration amounting one lakh twenty five thousand, sixty thousand has been declared as a salary the book in the books of XYZ, TDS 192 में है। However 65,000 disclosed separately as a salary, जिसका टीडीएस 194 जे में है। तो फिर रिवर्स चार्ज कब आएगा? पहले तो आपको ये बता दूं, अगर आपका टीडीएस 192 में डिडक्ट हुआ होगा तो वो सैलरी है, शेड्यूल 3 अप्लाई हो जाएगा, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर आपका टीडीएस, सुनो, अगर आपका टीडीएस 194 जे में क्यों ना वो रेम्यूनरेशन हो सैलरी ऊपर टीडीएस 194 जे में डिडक्ट हुआ है तो वो सर्विस है और वो सर्विस में एक्सवाइजेड लिमिटेड रिवर्स चार्ज में लायबल हो जाएगा। आप आंसर देख सकते हो इसका। ओके, एक बार ये जो आंसर मैं भी रीड कर लेता हूँ, कोई करेक्शन नहीं तो करेक्शन भी कर सकते हैं। ई एफ, एफ देखो, remuneration declared as a salary of the company under 192, 192 तो शेड्यूल 3 में आ जाता है और 194 जे में तो आउटसाइड द शेड्यूल 3 आ जाता है। और अगर वो आउटसाइड द शेड्यूल 3 है तो 93 के हिसाब से अगर डायरेक्टर ने सर्विस यहाँ पे कंपनी को दी तो रिवर्स चार्ज में कंपनी लायबल होगी। इसलिए 60,000 तो नॉन टैक्सेबल हो गए, लेकिन 65,000 ये out of the scope of schedule 3 है, इसलिए टैक्सेबल हो जाएंगे और रिवर्स चार्ज में कंपनी उसका टैक्स देगी। डन। चलिए उसके बाद में next, renting income received by Maharashtra state government from renting an immovable property to XYZ private limited. Maharashtra state government ने renting of immovable property XYZ को दिया और एक्सवाइजेड रजिस्टर्ड है, तो अगर रजिस्टर्ड है तो यार रिवर्स चार्ज में लायबिलिटी किसके ऊपर आएगी? एक्सवाइजेड पे आएगी और उसका टैक्स कौन पे करेगा? एक्सवाइजेड पे करेगा। ठीक है, उसके बाद में Mister X submit a cab request to Speed Cab for travelling from Pune to Mumbai. Speed Cab in mobile application own and manage by smart smart cab technology limited. Mister X ने जो है, जो डायरेक्टर था, एक कैब बुक किया ईसीओ के थ्रू और वो ईसीओ के थ्रू जो कैब बुक किया, ओके, यहाँ पे फॉर ट्रैवलिंग, तो अगर कोई सर्विस ईसीओ के थ्रू बुक होती है तो उसका टैक्स कौन पे करेगा? स्मार्ट कैब टेक्नोलॉजीज उसका टैक्स पे करेगा। ओके, तो लायबिलिटी अगर आप एच देखते हो तो एच में लायबिलिटी किसके ऊपर आएगी? सेक्शन 95 के हिसाब से अगर ओके यहाँ पे <clears throat> ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर होगी, कैब के थ्रू होगा तो लायबिलिटी ईसीओ पे आएगी। तो यहाँ पे लायबिलिटी स्मार्ट कैब टेक्नोलॉजीज पे लायबिलिटी आएगी, मिस्टर एक्स या कंपनी पे उसकी कोई भी लायबिलिटी नहीं आएगी। उसके बाद में next, XYZ Limited has availed service by way of renting of motor vehicle from Mr. Poonawalla for total consideration of rupees 1.5 lakhs, including cost of fuel. Mr. Poonawalla opted to pay 5% and avail input tax credit of input services received from supplier of same kind. यानी लिमिटेड सर्विस है और 5% है, वो आईटीसी ले रहा है पर लिमिटेड सर्विस का मिल रहा है। ओके, तो who is engaged in the same line of business. Would answer differ if service by of renting of motor vehicle was taken by manager of XYZ Limited on his own account? अब देखो ध्यान से सुनिएगा, हमने क्या पढ़ा था, अगर रेंटिंग, पहला point renting of motor vehicle होगा, दूसरा डिजाइन टू कैरी पैसेंजर होगा, डिजाइन टू कैरी पैसेंजर होगा, तीसरा कॉस्ट ऑफ फ्यूल इंक्लूडेड होगा, चौथा वो 12% के ऑप्शन में नहीं आ रहा होगा, person any person other than body corporate होगा, तो पूनावाला और पूनावाला मिस्टर पूनावाला यानी any person other than body corporate होगा, और लेने वाला, लेने वाला बॉडी कॉर्पोरेट होगा, तो वो केस में रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल हो जाएगा। तो अगर आप केयरफुली पढ़ते हो तो सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है। अगर सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है, लेने वाला बॉडी कॉर्पोरेट है, सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है, तो वो केस में यहाँ पे एक्सवाईजेड लिमिटेड लायबल रहेगा। लेकिन, लेकिन अगर ये जो है सर्विस मैनेजर ने ली और मैनेजर कंपनी के नाम का बिल नहीं लिया, उसने खुद के अकाउंट पे लिया, कंपनी के नाम का बिल नहीं लिया, तो ऐसे केस में अगर ये सर्विस मैनेजर ने ली होगी तो वो इंडिविजुअल ने ली मानी जाएगी, और वो इंडिविजुअल ने ली ये मानी जाएगी, तो वो केस में जो जीएसटी आएगा वो रिवर्स चार्ज में नहीं फॉरवर्ड चार्ज में आएगा। तो देखो ओके पॉइंट नंबर आई, अगर हम पॉइंट नंबर आई देखते हैं, एच और आई, हाँ ओके नाइन थ्री की सारी कंडीशन है। Okay mister Poonawalla service of renting of motor vehicle to XYZ, तो एक्सवाईजेड लायबल होगा। लेकिन अगर वो सर्विस यहाँ पे person other than body corporate लेता है तो वो फॉरवर्ड चार्ज होगा, एंड मिस्टर पूनावाला उसका टैक्स देगा 5% से। ओके मिस्टर पूनावाला उसका टैक्स देगा 5% से। चलिए नेक्स्ट देखो यहाँ पे, ये तो हो गया J, Mister X visit Goa for business trip where hotel owner provide accommodation through electronic commerce operator. Hotel book किया और होटल बुक किया cool trip, hotel owner is not liable to GST under tax. अगर होटल नहीं लायबल है तो फिर ईसीओ टैक्स देगा, फिर ईसीओ टैक्स देगा। Would your answer differ if ECO Cool Trip does not have a physical presence in India? अगर ईसीओ कूल ट्रिप का फिजिकल प्रेजेंस नहीं होगा तो उसका रिप्रेजेंटेटिव टैक्स देगा, पर टैक्स तो ईसीओ देगा। पर अगर होटल लायबल टू रजिस्टर्ड होता, अगर होटल लायबल टू रजिस्टर्ड होगा होता तो लायबिलिटी फिर होटल वाले पे आ जाती। Last, XYZ limited provide service by of renting its warehouse to mister Chirag fruits dealer registered under GST for storing perishable goods. Commercial property rent पे दी, कमर्शियल प्रॉपर्टी रेंट पे दी तो वो तो टैक्सेबल रहेगा ही और वो फॉरवर्ड चार्ज में होगा। ड्वेलिंग अगर रजिस्टर्ड को देते तो रिवर्स चार्ज में, ये तो वेयर हाउस है, कमर्शियल प्रॉपर्टी दी है तो वो फॉरवर्ड चार्ज में रहेगा। तो ये था एक एग्जांपल जो हमने यहाँ पे देखा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर 2 ले लेते हैं। Mister Goyal Ganga, a promoter and builder, okay, promoter and builder under GST started new project Royal House. Total cost of project 300 crores. For that it purchased a following input और input service during the financial year. ठीक है, उसने इनपुट अदर देन सीमेंट खरीदा और वो एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी 2,52,000 का। Inputs purchase from mister Anil जो अनरजिस्टर्ड है 1,20,000 का। Input services Subhash and company unregistered से खरीदा forty eight lakhs, forty eight thousand का। टोटल उसकी परचेस फोर्टी फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड है। अब हमने क्या देखा, जो उसकी टोटल परचेसेस है उसका मिनिमम 80% रजिस्टर्ड से होना चाहिए और 20% अनरजिस्टर्ड से होना चाहिए। अगर कुछ शॉर्टफॉल हुआ तो जितना शॉर्टफॉल होगा उसका रिवर्स चार्ज आ जाएगा। देखते हैं दूसरा, दूसरा, what will your answer if Mister Goyal Gaga purchase cement from registered as well as unregistered supplier as under. Cement होगा तो जो भी उसने अनरजिस्टर्ड से खरीदा, जो भी उसने अनरजिस्टर्ड से खरीदा वहां पे रिवर चार्ज में लायबिलिटी आ जाएगी। ओके, रेट दिए 18%, सीमेंट के 28%। देखो तो यहां अगर मैं कैलकुलेशन लूं, टोटल आपकी परचेस 420 है, उसमें से आपने 252 का रजिस्टर से खरीदा, मतलब 60% ही आपने खरीदा, तो 60% खरीदा तो आपका शॉर्टफॉल 20 हो गया, क्योंकि मिनिमम 80 खरीदना चाहिए था, जिसमें से आपने 60 खरीदा, शॉर्टफॉल 20 हो गया। तो जो शॉर्टफॉल 20 हो गया, ओके, 84,000, 84,000 का रिवर चार्ज में प्रमोटर पे लायबिलिटी आ जाएगी। ठीक है, जहां तक बात सीमेंट की है तो सीमेंट पूरा ओके पूरा रिवर चार्ज में आएगा, सो, अ, 84,000। ठीक है, जहां तक बात सीमेंट की है तो सीमेंट तो पूरा रिवर चार्ज में आएगा, तो सीमेंट ओके अमन से खरीदा, एबीसी के लिए खरीदा, तो ये पूरा रिवर चार्ज में लायबिलिटी 28% की ओके वो प्रमोटर पे ही आएगी। तो ये हमने प्रॉब्लम देखा। इस तरह से हमने सेक्शन 93, 94 और 95 पर प्रॉब्लम देखे। ठीक है, चलिए बेटा फटाफट यहाँ पे एक प्रॉब्लम लेते हैं। ओके, जो कॉम्प्रहेंसिव प्रॉब्लम मैंने बनाया, बड़ा मज़ेदार प्रॉब्लम है। कॉम्प्रहेंसिव प्रॉब्लम यहाँ देखेंगे जिसमें मैक्सिमम एडजस्टमेंट कवर करने की मैंने कोशिश की है। दो प्रॉब्लम यहाँ हम सॉल्व करेंगे और आप भी घर पे लिख कर देखो, सॉल्व करके देखो। ठीक है, चलिए ये देखिए, Mister Amar is running a consultancy firm. भाई फर्म कंसल्टेंसी फर्म चला रहा है मतलब सर्विस है। Okay, and also readymade garments. ओहो, रेडीमेड गारमेंट मतलब सप्लाई ऑफ गुड्स भी है। Okay, showroom which are registered under same PAN. Okay, एक ही पैन में है। Turnover of showroom is 35 lakhs and receipt of consultancy firm is 15 lakhs. मतलब ट्रेडिंग कर रहा है 35 लैक्स की और कंसल्टेंसी फर्म की रिसिप्ट 15 लाख है in current financial year. Okay, based on above information answer the following question independently. अलग अलग सिचुएशन में आप इंडिपेंडेंटली आंसर दो तो ज्यादा अच्छा है। ओके, एक सिचुएशन दूसरे से कोई भी कनेक्टेड नहीं है। ठीक है, पहला, whether Mister Amar is eligible for composition scheme under section 10 of CGST Act. क्या अमर को कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या under section 10? Assume turnover in state of preceding financial year 10 lakhs. Okay, preceding financial year का टर्नओवर 10 लैक्स है। चलो अब देखो प्रेसिडिंग फाइनेंशियल ईयर का उसका टर्नओवर जो है वो 10 लैक्स है। 10 लैक्स है तो इसे कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? कंपोजिशन स्कीम में दो स्कीम है। ओके, एक स्कीम है यहाँ पे 10-1 की स्कीम और एक है 10-2A की स्कीम। एक है 10-2A की स्कीम। ओके, 10-1 की स्कीम क्या कहती है? If aggregate turnover of preceding financial year, okay sorry, 10-1 की स्कीम किसको मिलती है? तो 10-1 की स्कीम ट्रेडर को, ओके गिवन केस में ट्रेडर है, प्लस ओके वो सर्विस दे सकता है और सर्विस मार्जिनल लिमिट तक वो यहाँ पे सर्विस दे सकता है।
मार्जिनल लिमिट तक वो सर्विस दे सकता है, ओके, सप्लाई ऑफ सर्विस कर सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो पहला कंडीशन, ओके, टेन वन में देखते हैं कि aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds 1.5 CR और 75 लाख, तो चलो अच्छी बात है, ओके, तो वो तो कम है, कम है तो वो करंट ईयर में जो है यहाँ पे ओके कंपोज करंट ईयर में टेन वन की स्कीम ले सकता है, लेकिन टेन वन की स्कीम में उसको जो है ओके मार्जिनल लिमिट कितनी मिलेगी, तो उसको मार्जिनल लिमिट मिलेगी प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का जो टर्नओवर स्टेट है उसका टेन परसेंट और फाइव लैक्स विच इज हायर, मतलब फाइव लाख से लिमिट मिलेगा। जबकि प्रॉब्लम ये कहता है कि उसने सर्विस पंद्रह लाख की दी हुई है, ओके, मतलब ये हुआ, ओके, मतलब ये हुआ कि ओके अगर आप अच्छे कंसल्टेंट हो और उसका पंद्रह लाख का सर्विस है तो फिर मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि टेन वन में वो एलिजिबल नहीं हो सकता। क्यों टेन वन में एलिजिबल नहीं हो सकता? क्योंकि उसकी सर्विस एलिमेंट मार्जिनल सर्विस से ज्यादा है। इवन दो गारमेंट्स है, ट्रेडर मतलब वो गारमेंट थर्टी फाइव लैक्स का वो बिजनेस कर रहा है गुड्स का, लेकिन साथ साथ में मार्जिनल लिमिट से ज्यादा सर्विस है, इसलिए वो टेन वन में एलिजिबल नहीं होगा फॉर कंपोजिशन लेवी। तो उसने कौन सा लेना चाहिए, टेन टू ए स्कीम ज्यादा उसके लिए बेटर है। पर टेन टू ए स्कीम की कंडीशन क्या है? टेन टू ए स्कीम की कंडीशन ये है कि aggregate turnover of preceding financial year पचास लाख, तो क्या इसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर पचास लाख से नीचे है? यस, उसका दस लाख ही है, दस लाख ही है तो यस टेन टू ए के लिए एलिजिबल हो जाएगा। ओके, टेन टू ए के लिए कौन एलिजिबल होता है? जो टेन वन के लिए एलिजिबल नहीं। तो टेन वन के लिए यहाँ एलिजिबल क्यों नहीं हुआ? क्यों? क्योंकि वो मार्जिनल लिमिट से ज्यादा सर्विस दे रहा है, इसलिए वो यहाँ पे उसको लेके कोई फायदा नहीं, वो एलिजिबल नहीं होगा, उसकी स्कीम इमीडिएट विड्रॉ हो जाएगी। तो ऐसे सिचुएशन में वो टेन टू ए में जाए और टेन टू ए में ओके प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर दस लाख है तो वो बिंदास यहाँ पे सर्विसेज पंद्रह लाख तक की दे सकता है। और लेकिन लेकिन प्रॉब्लम है कि यहाँ वन परसेंट का रेट मिलता था, अब वन परसेंट का नहीं मिलेगा, उसको सिक्स परसेंट का रेट मिलेगा। अगर आपको ये पहला पॉइंट समझा होगा ए, तो यस ओके टाइप कीजिएगा ए, ओके ए टाइप कीजिएगा। तो देखो यहाँ पे अब मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे रीड करता हूँ, समझा क्या पहले ये बताओ, ए टाइप करके बताओ। देखो as per section ten one read with second proviso, person providing restaurant service can offer composition scheme without any limit, okay, for supply of service. A person who opt to pay tax under ten one may supply services other than restaurant in current financial year a value not exceeding higher, that is ten percent or five lakhs, whichever is higher. मतलब जो भी टेन वन के लिए सर्विस एलिजिबल कर रहा है, ओके, रेस्टोरेंट और कैटरिंग छोड़ के बाकी वो कोई भी सर्विस ओके मार्जिनल लिमिट से ज्यादा नहीं दे सकता है। ओके, टेन टू ए कहता है कि if any person engage in supply of service except allowed above then वो इनएलिजिबल हो जाएगा फॉर कंपोजिशन स्कीम। इसलिए लेकिन टेन टू ए क्या कहता है, ये टेन टू ए कहता है कि रजिस्टर्ड पर्सन जो एलिजिबल नहीं होता है टेन वन टेन टू में और उसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर पचास लाख से नीचे है, ओके, तो वो टेन टू ए में कंपोजिशन स्कीम ले सकता है। और टेन टू ए में कंपोजिशन स्कीम।
ओके, टेन टू ए में वो कंपोजिशन स्कीम ले सकता है और फिर उसने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं करना चाहिए, ओके, और नोटिफाइड गुड्स का मैन्युफैक्चर नहीं होना चाहिए। ये मैंने कॉमन लीगल प्रोविजन ली सारे सिचुएशन के लिए। तो पहले केस में mister no mister Amar is not eligible for composition scheme under section ten one because he is applying for consultancy of fifteen lakhs in current financial year which is more than five more than five lakhs. But Mr. Amar can offer composition scheme under 10(2)A as his aggregate turnover of preceding financial is 10 lakhs, which does not exceed 50 lakhs. वो 10(2)A में ले सकता है, 10(1 में नहीं ले सकता है। ओके, तो यहाँ क्वेश्चन में थोड़ा एक करेक्शन कर लेना, whether Mr. Amar is eligible for composition scheme under section 10(1 कर देना। यहाँ पे करेक्टेड होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अदरवाइज आपने करेक्ट कर लेना 10(1। उसके बाद में second, if instead of consultancy agency Mr. Amar is running restaurant service, whether he is eligible for composition scheme. अगर वो कंसल्टेंसी ना दे और कंसल्टेंसी के जगह जो वो सर्विस दे रहा है, ओके, वो सर्विस ओके ट्रेडिंग यानी गारमेंट्स के साथ जो सर्विस दे रहा है वो सर्विस रेस्टोरेंट दे रहा है, ओके, रेस्टोरेंट सर्विस दे रहा है। अगर रेस्टोरेंट दे रहा है तो बॉस उसको टेन टू ए में जाने की जरूरत ही नहीं है, उसको टेन वन में मिल जाएगा। ओके, रेस्टोरेंट टेन वन में कितना भी अलाउड है, ओके, टेन वन में ही मिल जाएगा, रेस्टोरेंट टेन वन में कितना भी अलाउड है। हाँ, अगर अदर सर्विसेज आप दे रहे हो तो वो कम, वो मार्जिनल लिमिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, वो मार्जिनल लिमिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में अगर वो रेस्टोरेंट देता है तो बी का आंसर क्या है, तो if Mister Amar is providing restaurant service which are eligible for composition scheme under section ten one, read with second proviso of ten one without any limit, without any limit for providing such service, hence not become, not become ineligible under ten two A also. मतलब क्या, उसको टेन वन की ही स्कीम मिल जाएगी। ओके, टेन टू ए में, ओके, टेन टू कैपिटल ए में जाने की जरूरत नहीं है। और जो टेन टू में रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, कंडीशन है, वो अदर देन रेस्टोरेंट के लिए है, इसलिए यहाँ पे ओके बी क्लॉज में उसको टेन वन की स्कीम मिल जाएगी। बी समझा होगा तो बी फटाफट बी टाइप कीजिएगा, मेरे साथ इंटरेक्टिव रहिएगा प्लीज, मेरे साथ इंटरेक्टिव रहिएगा। ओके, बी टाइप कीजिएगा। उसके बाद में सी देखो, if turnover of garment showroom is rupees 1.5 crores in preceding financial year and there is no consultancy firm, whether he is eligible for composition scheme. मतलब ओके, उसका टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का सिर्फ गारमेंट्स का होता और गारमेंट्स का टर्नओवर 1.5 सीआर होता, तो क्या उसे कंपोजिशन स्कीम मिल जाती? ओके, बिल्कुल मिल जाती, क्योंकि अब वो एक्सक्लूसिवली सप्लायर ऑफ गुड्स है, उसकी कोई सर्विस है नहीं। तो क्या okay aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds 1.5 CR, dot 1.5 CR है तो उसको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। तो यहाँ पे सी देखो क्या कहते हैं, Okay, yes, Mr. Amar being a trader, eligible for composition scheme under 10-1 and his aggregate turnover does not exceed 1.5 CR in preceding financial year. तो C समझा होगा तो फटाफट C टाइप करो।
सी समझा होगा तो फटाफट सी टाइप करो। ओके, उसके बाद में D, Mister Amar has registered office in Maharashtra and Punjab and supplies the goods in neighbouring state. Okay, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस महाराष्ट्र और पंजाब में और नेबरिंग स्टेट को सप्लाई कर रहा है, मतलब वो, मतलब वो इंटरस्टेट सप्लाई कर रहा है। अगर वो इंटरस्टेट सप्लाई कर रहा है तो कंपोजिशन स्कीम किसी में नहीं मिलेगी। ओके, ना टेन वन में मिलेगी ना टेन टू ए में मिलेगी। तो अगर यहाँ पे आप डी का आंसर देखते हो तो अगर वो नेबरिंग स्टेट को सप्लाई कर रहा है, मतलब ही वो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई कर रहा है और इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई कर रहा है तो उसे कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। अगर डी समझा होगा तो फटाफट डी टाइप करो। उसके बाद में ई, ओके, ई देखो, Mister Akbar who is the brother of Mister Amar is manufacturer of building bricks in a state of Maharashtra. His turnover for the year does not exceed 1.5 crores. He want to take advice from Mister Amar for eligibility of composition levy. Amar का एक ब्रदर है अकबर और वो ओके बिल्डिंग ब्रिक्स मैन्युफैक्चर कर रहा है, मैन्युफैक्चर कर रहा है बिल्डिंग ब्रिक्स। ओके, उसका टर्नओवर डेढ़ करोड़ के नीचे है। अमर से वो एक कंसल्टेंसी चाहता है कि उसे कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी। आप क्या कहते हो? ओके, मिलेगी या नहीं मिलेगी? ई में बताओ फटाफट। बिल्डिंग ब्रिक्स बना रहा है, टेन वन की स्कीम डेढ़ करोड़ का कंपोजिशन स्कीम चाहता है, सप्लाई ऑफ गुड्स से मिलेगी या नहीं मिलेगी? ओके, मैंने पूछा आंसर दो, मिलेगी या नहीं मिलेगी? चलो ऑब्वियसली बेटा अगर आपको याद होगा तो बिल्डिंग ब्रिक्स जो है वो यहाँ पे ओके एक्सेप्शन में आती है और उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, इसलिए पॉइंट ई अगर आप देखते हो ओके तो यहाँ पे building bricks is notified under section ten two E, okay इसलिए उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी and he is the manufacturer okay of that building bricks, इसलिए उसको नहीं मिलेगी। ओके, उसके बाद में ओके ई हो गया F, can Mister Amar having a registration in multiple state opt for payment of tax under composition scheme in only one state and not in other state? ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको कंपोजिशन स्कीम लेना है तो सारे स्टेट के लिए लेना पड़ेगा। Okay, you can not opt for one state and can not allow another state. मिलेगी तो सबको मिलेगी, नहीं तो किसी को नहीं मिलेगी। एक भी इनएलिजिबल होता है तो उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलती। अगर एफ पॉइंट समझा होगा तो फटाफट एफ टाइप कीजिएगा। Now G point. Can Mr. Amar, who has opted to pay tax under composition scheme, avail input tax credit on his inward supply and collect the tax on his outward supply? No. Okay, अगर सेक्शन टेन फोर की कंडीशंस आपको पता होगा तो टेन फोर की कंडीशन है कि वो आईटीसी नहीं ले सकता और वो आउटवर्ड टैक्स भी यहाँ पे ओके टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता। चलो जी हो गया। H, okay, Mister Amar availing composition scheme under subsection 1 and 2 of section 10 in Maharashtra. During financial year, he crosses the turnover of 1.5 crores in the month of December. उसका टर्नओवर करंट ईयर में ओके दिसंबर में क्रॉस हो गया। Will he allow to pay tax under composition scheme for remaining the year till 31 March? अब उसका दिसंबर में डेढ़ करोड़ तक का टर्नओवर क्रॉस हो गया, तो क्या वो पूरा साल कंपोजिशन स्कीम ले सकता है? नहीं। जैसे उसका टर्नओवर क्रॉस हो जाएगा कंपोजिशन स्कीम लैप्स हो जाएगा, उसे इंटीमेट करना पड़ेगा, वहां कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी और उसे नॉर्मल स्कीम में टैक्स देना पड़ेगा और टैक्स इनवॉइस इश्यू करना पड़ेगा। ओके, आंसर दिया है, आप रीड कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे एच समझा होगा तो फटाफट एच टाइप कीजिएगा। What are the penal consequences if Mr. Amar opt for composition scheme which he is not, which he is involved in violation of condition? मतलब क्या, अगर उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिल रही है तभी उसने लिया तो क्या पिनल प्रोविजन है? तो सेक्शन 73 और ओके, सबसे पहले तो उसको टैक्स देना पड़ेगा नॉर्मल स्कीम के हिसाब से, उसको टैक्स नॉर्मल स्कीम के हिसाब से देना पड़ेगा, प्लस सेक्शन 73 एंड 74 का एक्शन उसके अगेंस्ट में हो सकता है। ओके, उसके बाद में are monthly return required to be filed by Mister Amar opting to pay tax under composition scheme? नहीं, ईयर रिटर्न ली है या ओके सॉरी ईयर जो है वो सॉरी रिटर्न जो है वो ईयरली है और ईयर की रिटर्न होने के बाद उसका ड्यू डेट है thirtieth April of subsequent year, तब तक आपको रिटर्न फाइल करना पड़ता है और वो जीएसटीआर 4 में फाइल करना पड़ता है। क्वार्टरली स्टेटमेंट और पेमेंट है, रिटर्न ईयरली है। Okay, can the option to pay tax under composition levy be exercised by Mr. Aniket, who is a relative of Mr. Amar, at any time of the year? नहीं नहीं, इसको can option to pay tax under composition levy be exercised by Mr. Aniket, who is the relative of Mr. Amar, at any time? नहीं। ओके, कंपोजिशन स्कीम आप कभी भी नहीं ले सकते हो। आपको जो कंपोजिशन स्कीम लेना है वो फर्स्ट अप्रैल से, अगर आप रजिस्टर्ड हो तो फर्स्ट अप्रैल से लेना पड़ता है, जिसकी इंटीमेशन आपको ईयर स्टार्ट करने के पहले देना पड़ता है। तो ये सारी सिचुएशन मैंने कवर करने की कोशिश की in a single problem. I hope आपको समझ में आया होगा। यस और नो? चलिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं। आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू पे। Messrs XYZ Private Limited, a manufacturer having the only registered place of business in the state of Maharashtra. ठीक है, registered place of business in the state of Maharashtra. Determine the eligibility to opt for composition scheme and also compute the tax liability of Messrs XYZ Limit Private Limited. पहले तो मैन्युफैक्चरर है, अंडरलाइन कर दो, मैन्युफैक्चरर है, अंडरलाइन कर दो। Only registered place of business Maharashtra, एक ही ब्रांच है महाराष्ट्र में। Determine eligibility to offer composition scheme and also compute tax liability of XYZ Private Limited on the basis of following information, assuming that total value of service provided by company in preceding financial year within the allowed limit 10 1 except interest and restaurant service, वो दिया गया है नीचे। पिछला साल ओके एक्स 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 वाई और X Y Y Z, value of taxable supply of goods 90 lakhs पिछले साल था। करंट ईयर के फर्स्ट क्वार्टर का डेटा दिया है और करंट ईयर के फर्स्ट क्वार्टर में 20 लाख तक हुआ है टैक्सेबल सप्लाई। उसके बाद में एग्जाम सप्लाई दिया है of goods, exempt supply of services दिया है, value of exempt supply of service दिया है, यहाँ पे टैक्सेबल सप्लाई भी दिया है, रेस्टोरेंट सर्विस दिया है और इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट पिछले साल का दिया है और करंट ईयर के फर्स्ट क्वार्टर का दिया है।
नाउ सबसे पहले आपको ये बताना है कि उसको कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या। अगर कंपोजिशन स्कीम मिलेगी और ये बंदा मैन्युफैक्चरर है, ये बंदा मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, और मैन्युफैक्चरर हो या ट्रेडर हो या कोई हो, जब भी हम पिछले साल लेंगे तो हम पिछले साल एग्रीगेट टर्नओवर लेंगे और एग्रीगेट टर्नओवर में सारे सप्लाई लेंगे, एग्रीगेट टर्नओवर में सारे सप्लाई लेंगे, ठीक है। तो एग्रीगेट टर्नओवर में ये इंक्लूड होगा क्या? यस। ये इंक्लूड होगा क्या? यस। ये इंक्लूड होगा क्या? यस। ये भी होगा और ये भी होगा, पर इंटरेस्ट कंसीडर नहीं होगा। आपको याद होगा तो एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेट करते वक्त इंटरेस्ट कंसीडर नहीं होगा। तो सेक्शन 26 के हिसाब से हम एग्रीगेट टर्नओवर जब लेते हैं तो all taxable supply, exempt supply, export supply, interstate supply हम कंसीडर करते हैं। लेकिन उसमें एग्रीगेट टर्नओवर में एक्सप्लेनेशन 1 के हिसाब से हम इंटरेस्ट को कंसीडर नहीं करते, इंटरेस्ट एक्सक्लूड होता है। इसलिए aggregate turnover of preceding financial year अगर मैं निकालने जाऊं तो आपका इंटरेस्ट छोड़ के पूरा एग्रीगेट टर्नओवर 133 आ रहा है। अगर 133 आ रहा है तो आपका 1.5 सीआर से कम है, और अगर 1.5 सीआर से कम है क्योंकि आप महाराष्ट्र में हो, ओके, और मैन्युफैक्चरर हो, तो आपको कंपोजिशन लेवी मिल जाएगा। चलो ओके, यहां तक तो क्लियर हो गया कि आपको कंपोजिशन लेवी मिल जाएगा। अब करंट ईयर का टैक्स कैसे आएगा? ओके, तो करंट ईयर का टैक्स में ओके आप मैन्युफैक्चरर हो इसलिए आपको फर्स्ट क्वार्टर में टैक्सेबल सप्लाई भी लेना पड़ेगा, एग्जाम सप्लाई भी, ओके मैन्युफैक्चरर है तो एग्जाम सप्लाई भी ऐड होगा, सर्विस भी ऐड होगी और एग्जाम सप्लाई ऑफ सर्विस भी ऐड होगी, ख्याल रहे। लेकिन आपका सर्विस एलिमेंट, आप जो सर्विसेज दे रहे हो other than restaurant catering, restaurant catering छोड़ के आप जो सर्विसेज दे रहे हो 1.5 लाख की, ये विद इन मार्जिनल लिमिट होनी चाहिए। अब विद इन मार्जिनल लिमिट होनी चाहिए मतलब आपका जो टर्नओवर इन स्टेट रहेगा उसका टर्नओवर इन स्टेट रहेगा उसका 10% और 5 लाख विच इज हायर। तो आपका टर्नओवर इन स्टेट, क्योंकि आपकी एक ही ब्रांच है, एक ही ब्रांच है, इसलिए आपका जो टर्नओवर इन स्टेट रहेगा वो एग्रीगेट टर्नओवर रहेगा। मतलब ही ओके, ये पॉइंट समझना, आपकी एक ही ब्रांच है इसलिए आपका turnover in state nothing but the aggregate turnover excluding interest. तो इसका आप 10% यानी 13.3 और 5 लाख विच इज हायर, यानी आपको मार्जिनल लिमिट मिलेगी और मार्जिनल लिमिट आपको 13.3 और 5 लाख विच इज हायर, इतनी सर्विस आप ओके दे सकते हो। आपने पहले क्वार्टर में सर्विस जो दी वो 1.5 लाख तक ही दी है, तो क्या आपको सर्विस देना अलाउड है? आप 13.5 लाख तक, 13.5 लाख तक सर्विस कितना भी दे सकते हो। ओके, 13.5 लाख तक कितना भी सर्विस दे सकते हो, तो आपने 1.5 लाख ही दी, ओके 1.5 लाख ही दी other than restaurant catering and other than interest, interest को तो आपको छोड़ना ही है, लेना ही नहीं है किसी में, तो रेस्टोरेंट कैटरिंग छोड़ के आपने 1.5 लाख का ही सर्विस दिया है, तो मैंने लिखा है कि आपने सर्विस 1.5 लाख का ही सर्विस दिया है, इसलिए आप विद इन लिमिट हो, और इंटरेस्ट ऑन डिस्काउंट ये एक्सक्लूड किया जाता है। इसलिए करंट ईयर में जब आप टैक्स दोगे ओके, तो आप मैन्युफैक्चरर होने की वजह से मैन्युफैक्चर होने की वजह से taxable supply, exempt supply, taxable supply और एग्जाम सर्विसेज। ओके, तो ये जो है एग्जाम भी आपको ऐड करना पड़ेगा और ये एग्जाम ऐड करके आपका आ रहा है 26.50। ओके, इसमें 0.5% CGST, 0.5% SGST, इस तरह से आपका ओके कंपोजिशन स्कीम में टैक्स आएगा। ओके, प्लस आपको रेस्टोरेंट कैटरिंग जो आपने दिया, कितना दिया करंट ईयर में रेस्टोरेंट कैटरिंग आपने? ओके, करंट ईयर में रेस्टोरेंट कैटरिंग 1.5 लाख दिया, तो ये रेस्टोरेंट कैटरिंग को आपको अलग से पे करना पड़ेगा। सर रेस्टोरेंट कैटरिंग को क्यों अलग से? क्योंकि उसको 5% है। तो रेस्टोरेंट कैटरिंग को आपको ओके 1.5 लाख पे 2.5%, 2.5% पे करना पड़ेगा और अकॉर्डिंगली आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो ये as a supply of goods हुआ, ये as a supply of service हुआ। अच्छा प्रॉब्लम है, सॉल्व करके देखो तो डेफिनेटली आपके इसके ऊपर अच्छी ग्रिप आएगी। तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स मैंने सेलेक्ट किए जिसमें कोशिश की है कि कैलकुलेशंस भी कवर हो जाए और सारे यहाँ पे प्रॉब्लम्स भी कवर हो जाए। ये आई क्या बात आपके समझ में? यस और नो?